हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं Gourav Kabra और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर के आ गया हूं मैं आप सभी के लिए। CMA इंटरमीडिएट में financial management and business data analytics के पेपर में फाइनेंशियल मैनेजमेंट की थ्योरी अपने को करनी है और क्यों करनी है, क्या करनी है, उसके ऊपर में आज की ये चर्चा है। ऑब्वियसली गोज विदाउट सेइंग, आज के इस लेक्चर में डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे मार्क्ड नोट्स पूरे थ्योरी के मिल रहे हैं, आप आराम से डाउनलोड कर लेना और डाउनलोड करके वहां से आराम से पढ़ सकते हो। ज्यादा नहीं, 70 पन्ने के थ्योरी नोट्स हैं। आई आई अंडरस्टैंड 70 पन्ने के थ्योरी नोट्स हैं और उस पर थोड़ी बहुत मार्किंग मेरी की हुई है। And the best part is मैं थोड़ा बहुत इसके ऊपर में ना एक ब्रीफ अप भी आपको दूंगा। So you will listen to this entire video, जिसमें लगभग एक डेढ़ घंटे के अंदर अंदर मैं थ्योरी के मेन मेन एरियाज के बारे में बात करूंगा एंड कुछ ऊपर ऊपर से आपको कई चीजें समझा भी दूंगा। बट जस्ट इन केस आप सच में थ्योरी के भरोसे एग्जाम में जा रहे हो तो दो तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशंस है मेरी, उसको ढंग से सुन लो। नंबर वन, एमसीक्यूज में there is good great chance कि थ्योरेटिकल क्वेश्चंस कम ही दिखेंगे आपको। Yes, you have heard it right, most questions would be practical. कुछ एक आधा क्वेश्चन इधर के इधर उधर के थ्योरेटिकल जरूर क्वेश्चन हो सकते हैं, but those would not be dependent on your core theoretical knowledge. अगर आपने क्लास करी है और क्लास के दौरान कुछ थोड़ी बहुत इधर की बातें सुने भी है ना, तो वो ज्ञान सारा काम आ जाएगा और आपके सारे एमसीक्यूज आप सॉल्व कर पाओगे। यानी अगर आपने अभी तक अपने सारे प्रैक्टिकल्स कर लिए, आपने अभी तक जितनी क्लास में डिक्टेशंस हुई थी, क्लास में जितनी अंडरस्टैंडिंग आपकी डेवलप हुई उसको दुरुस्त कर रखा है, तो there is good great chance कि आपका एमसीक्यू बनना चाहिए आपसे। हाँ, मुझे मालूम है इंस्टीट्यूट कुछ भी कर सकता है, तो इंस्टीट्यूट के जो मॉडल क्वेश्चन पेपर्स हैं उसके भरोसे से जो मैं ये बातें बोल रहा हूं, अगर इंस्टीट्यूट उससे डिविएट करता है तो फिर मुझे नहीं पता क्या हो सकता है। बट अगर हम थ्योरी की बात करें तो theory is quite interesting here. सबसे पहला ये पेपर FMBDA जो है, इसमें बीडीए अकेला is going to create a bit of trouble for you in theory section. क्यों? क्योंकि मेरे हिसाब से यहाँ पे थ्योरी के क्वेश्चन कोई ऐसे नहीं आएंगे कि 2 या 3 नंबर के क्वेश्चन आएंगे, they will ask you questions of 7-8 marks. तो 7-8 नंबर के लिए पर्सनली मैं एक प्रैक्टिकल का भक्त हूं और मुझे प्रैक्टिकल बहुत पसंद है, तो मुझे समझ में नहीं आता है कि 7 से 8 नंबर की थ्योरी लिखी कैसे जाए। अगर मैं एक टीचर के पर्सपेक्टिव से भी आपको बताऊं तो 7 से 8 नंबर की थ्योरी में यह बात तो अश्योर्ड ही रहती है कि आपको आधे नंबर तो बच्चे को ऐसे ही नहीं देने। मतलब मैं सोच भी नहीं सकता कि बिना रटे हुए कोई बच्चा 8 नंबर की थ्योरी या 7 नंबर की थ्योरी में 5 से ऊपर लेके आ सकता है। सो रटना इज क्रिटिकल, बट देन मैं कहता हूं इसका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बहुत बुरा है। आपको बहुत ज्यादा पढ़ाई करनी पड़ेगी, आपको बहुत ज्यादा समय देना पड़ेगा just to ace that word one answer जो 7 नंबर के लिए आप 5 नंबर लाना चाहते हो। अगर ठीक से नहीं पढ़ा तो शायद 2 या 3 आएगा, तो वो 2 या 3 नंबर के हेर फेर के लिए दुनिया भर की पढ़ाई करना, दुनिया भर की थ्योरी रटना, आपको कितना आपके ब्रेन में उतनी जगह, कितनी मेमोरी में जगह, वो सारी चीजों को कंसिडर करते हुए मेरे को पर्सनली ऐसा लगता है that no brainer FMBDA, in fact MMA भी थ्योरी इज लेसर रेलिवेंट। हाँ, बीडीए वाले सेक्शन की थ्योरी रेलिवेंट है, उसको हमने खैर बहुत अलग से पढ़ा है और बहुत अलग से उसके ऊपर ध्यान दिया है। बीडीए के लिए स्पेसिफिकली आपके नोट्स में इंक्लूजन्स थे अलग से, आपको ये जो नोट्स FM के मैं दे रहा हूँ ये बीडीए के लिए नहीं दिया है। बीडीए के लिए तो अपनी बुक में ही बंडल थी पूरी थ्योरी, सो उसकी थ्योरी रिलेटिवली कम भी बहुत है। FM की थ्योरी इतनी बड़ी होने के बावजूद इसके चांसेस बहुत कम है कि आप यहाँ पे कोई बहुत तगड़ा आंसर डेवलप कर पाओगे। सो नट शेल में मेरा पर्सनल ये मानना है कि theory is important but not very very important. Examination में अगर पॉसिबिलिटी हो तो प्रैक्टिकल अटेम्प्ट करके आओ, थ्योरी हो सके तो छोड़ देना। और कई बार मुझे ऐसा लगता है कि थ्योरी अगर आपको एकदम ऐसा लगता है ना कि बस बना के ही आएंगे, अपने को ना ज्यादा आइडिया नहीं है, तो मेरे ख्याल से ना उतना समय बचाना, इवन if आपके पेपर में ना सात नंबर का क्वेश्चन छूट भी रहा हो तो भी मुझे लगता है बकवास थ्योरी लिखने से बेटर है ना ही लिखे। बट खैर ये तो है एग्जाम लेवल की स्ट्रैटेजिक रिक्वायरमेंट्स, बट फिर भी आप थोड़ा तो पढ़ाई करना पड़ेगा। So for that being said एक छोटा सा FM सेशन आपके लिए मैं ले रहा हूं थ्योरी का, and also as I said description में आपके लिए इस पूरे मेरे वर्किंग्स की, इस पूरे हाईलाइटेड नोट्स की ना पीडीएफ है, आप आराम से डाउनलोड कर लेना एंड स्टडी फ्रॉम there. ठीक है, चलो शुरुआत करते हैं। सबसे पहला अगर आप देखेंगे तो इस सत्तर पन्ने के टोटल डॉक्यूमेंट में आपके लिए ना मैंने यहाँ पे चैप्टर वाइज तो ऑब्वियसली ब्रेकअप किया ही है, बट टॉपिक वाइज भी ब्रेकअप किया हुआ है। जैसे कि पहला चैप्टर हमारे लिए शुरू हो रहा है इंट्रोडक्शन टू Financial Management, ये बहुत क्रिटिकल है, इसमें बहुत क्वेश्चंस आएंगे तो थोड़ा ध्यान ज्यादा यहाँ देना। सो, पहला जो लर्निंग आउटकम है वो है Financial Management and its objectives. Financial Management क्या होता है भाई? तो Financial Management ना दो वर्ड से बना हुआ है, एक है फाइनेंस, एक है मैनेजमेंट। क्लास में भी मैंने बताया था कि Financial Management का मतलब यही होता है कि as a finance manager you have to ensure कि जहां से फंड्स आ रहे हैं वो सस्ते दाम पे आए और जहां फंड्स लगा रहे हैं वो ठीक ठाक एफिशिएंटली आप लगा सकें। इस पूरे प्रोसेस में आप अपने बिजनेस की जो वेल्थ है वो बढ़ाना चाहते हैं, शेयर होल्डर की वेल्थ बढ़ाना चाहते हैं, और यही आपका मेन ऑब्जेक्टिव है। यही चीज Financial Management के लिए यहां लिखी है। अक्वायर करना, मैनेज करना और यूटिलाइज करना फंड्स, इस पूरे प्रोसेस में स्टेक होल्डर के इंटरेस्ट का ख्याल रखना, यही है Financial Management. Financial Management के जो दो बड़े ऑब्जेक्टिव्स हैं जिनके बीच में आपस में लड़ाई भी रहती है, वो है एक प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, दूसरा है वेल्थ मैक्सिमाइजेशन। मेरे ख्याल से ये बात सबको पता है क्योंकि क्लास में पहले ही डिस्कस हुआ हुआ है कि वेल्थ मैक्सिमाइजेशन प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन से बेटर ऑब्जेक्टिव है। तो एग्जाम में अगर क्वेश्चन आए तो इसको आप ऐसे डेवलप करना that the primary objective is wealth maximization and secondary objective is profit maximization. इसके पीछे के कई रीजंस हैं, डिटेल में आंसर है, आप वहां से पढ़िएगा। बट हाँ, ये दो पॉइंट्स को याद रखना, प्राइमरी कौन सा है वेल्थ, सेकेंडरी कौन सा है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। अच्छा, कई बच्चे प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन तो समझ जाते हैं, व्हाट डज दैट मीन भैया ईपीएस को मैक्सिमाइज करना। प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन मतलब व्हाट, ईपीएस को मैक्सिमाइज करना, बढ़ाना।
But when it comes to wealth maximization, we are talking about increment और I would say the highest level of shareholder wealth that you can generate. यानी शेयर होल्डर का फायदा ज्यादा से ज्यादा कराना है, और शेयर होल्डर का फायदा तब होगा जब कंपनी की करंट मार्केट प्राइस बढ़ेगी, यानी शेयर प्राइस बढ़ेगी। अगर कंपनी का शेयर प्राइस बढ़ेगा तो शेयर होल्डर को बेनिफिट अपने आप मिल जाएगा, and that is our primary objective in financial management. तो ये था अपना Financial Management और उससे रिलेटेड दो ऑब्जेक्टिव्स। आगे बढ़ते हैं स्कोप और फंक्शंस में। इस तरह के क्वेश्चन आमतौर पे फंसाते हैं बच्चों को, क्योंकि स्कोप का क्वेश्चन आता है वो फंक्शन लिख के आ जाते हैं और फंक्शन का आता है तो स्कोप लिख के आ जाते हैं। थोड़ा सा ध्यान देना, मैं कहता हूं स्ट्रक्चर पे ज्यादा ध्यान दो, अंदर तो लिख लेंगे हम। तो स्ट्रक्चर स्कोप का यही है कि देखो फाइनेंशियल फाइनेंशियल मैनेजमेंट में तीन ही एरिया है जहां पे हमें काम करना है। पहला है इन्वेस्टमेंट डिसीजन, दूसरा है फाइनेंसिंग, तीसरा है डिविडेंड। तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि भाई हमें कहाँ इन्वेस्ट करना है। जहां इन्वेस्ट करना है तो जाहिर सी बात है हम वहां चाहते हैं कि हमें रिटर्न अच्छे मिले, तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन उसका ख्याल रखता है। इसमें चैप्टर्स जो एसोसिएटेड है वो है कैपिटल बजटिंग, रिस्की प्रपोजल्स, उस टाइप के chapters. When it comes to financing decision, यहां पे हमारे डिसीजन है in relation to the source of finance and cost of financing. तो इक्विटी से पैसा लेना है कि डेट से लेना है, ये सारी जो सोच है ये फाइनेंसिंग डिसीजन में आती है। Related chapters are cost of capital, capital structure, leverage. And last में आता अपना डिविडेंड डिसीजन। डिविडेंड डिसीजन में ये हम चेक करते हैं कि हमें कितना डिविडेंड देना चाहिए and whether dividend can impact our share price और नॉट। उसके ऊपर रेलिवेंस और इररिलेवेंस थ्योरीज भी इसमें इंक्लूडेड रहती है। इसके ऊपर जो चैप्टर है वो है डिविडेंड पॉलिसी। सो ये तीन बड़े डिसीजंस हैं जिसके इर्द गिर्द फाइनेंशियल मैनेजमेंट के सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं और ये मेजर तीन स्कोप्स हैं, ध्यान रखना, ठीक है। स्कोप मतलब तीन, financing, investing and dividend. Okay, आगे बढ़ते हैं। अब फंक्शंस की बात करते हैं यार, फंक्शंस मतलब लाइन से है, अब आप कितना याद रख पाओ कितना नहीं रख पाओ आपके ऊपर है, बट एक बढ़िया कॉन्टेस्टेंट है फॉर ये सेवन मार्क्स क्वेश्चन, ठीक है। सेवन मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट तो है, पर कितना याद रख पाओगे मुझे नहीं मालूम। सबसे पहले फंक्शंस की अगर हम बात करें तो सारे सुनने में बड़े वियर्ड लग, मतलब इजी लगेंगे बट वियर्ड टू रिमेंबर है। कैसे? नंबर वन, आपकी फाइनेंसिंग नीड्स क्या है ये पता करना। स्कोप देख के भी समझ में आ रहा था कि हाँ ये तो करना ही पड़ेगा भाई, हमें कितने पैसे की दरकार है ये तो पता लगाना पड़ेगा ना, तो हाँ जी ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट का एक फंक्शन है। नंबर टू, डिटरमाइन करना कहां से पैसे लाने हैं। नंबर थ्री, फाइनेंशियल एनालिसिस करना, whether it be ratio analysis, common size analysis या फिर ट्रेंड एनालिसिस, ये सारे काम भी फाइनेंशियल मैनेजमेंट के इर्द गिर्द हैं। ऑप्टिमम कैपिटल स्ट्रक्चर पता करना, सीवीपी एनालिसिस करना, प्रॉफिट प्लानिंग करना, फिक्स्ड एसेट मैनेजमेंट, ये सारी चीजें यहीं पे कवर्ड है। वेल, एक तरह से इसका एक छोटा सा हैक मेरे पास है कि लगभग चैप्टर्स जितने हैं ना उसी के इर्द गिर्द आप ये फंक्शंस बना सकते हो। जैसे फाइनेंसिंग नीड्स और सोर्स ऑफ फंड्स, ये दोनों कॉस्ट ऑफ कैपिटल चैप्टर से एसोसिएटेड है। फाइनेंशियल एनालिसिस रेशियो के चैप्टर से रिलेटेड है। Capital structure obviously capital structure chapter से रिलेटेड है। सीवीपी एनालिसिस, प्रॉफिट प्लानिंग वगैरह बोल सकते हो लार्जली मार्जिनल कॉस्टिंग से रिलेटेड वैसे टॉपिक है, बट इसकी कुछ झलकें आपको बजट एंड बजटरी कंट्रोल वगैरह में भी देखने को मिल जाती हैं।
I know finance से रिलेटेड टॉपिक है, बट एक्चुअल में भैया हम Management Accounting में पढ़ते हैं, बट ठीक है, टॉपिक कहीं से तो रिलेटेड है ही। क्लियर? इसी तरह कैपिटल बजटिंग वगैरह ये सारी चीजें भी इसमें आ जाती हैं। ये दोनों ऑब्वियसली चैप्टर्स हैं हमारे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Profit maximisation versus wealth maximisation. Frankly इसमें लिखने को तो बहुत कुछ लिखा जा सकता है, I have a lot written here in my notes, but दो तीन बड़ी बड़ी बातें आपको पता होनी चाहिए। प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन और वेल्थ मैक्सिमाइजेशन में wealth maximisation is our first priority. क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली हमें यह देखना है कि जो भी कंपनी करे हमें शेयर होल्डर को फायदा पहुंचाना है। शेयर होल्डर को फायदा पहुंचाने का मतलब है शेयर प्राइस बढ़ाओ, और शेयर प्राइस बढ़ाने के लिए कहीं ना कहीं एक ये इंडिकेशन ही होता है कि प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना चाहिए आपको, उसी से वेल्थ मैक्सिमाइज होगा। बट प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन को इसलिए फाइनलाइज नहीं किया गया है, इसलिए प्रायोरिटाइज नहीं किया गया है, क्योंकि प्रॉफिट का जो डेफिनेशन है वही वेग है। कुछ लोगों के लिए प्रॉफिट कुछ होगा और कुछ लोगों के लिए प्रॉफिट कुछ होगा। सो ऐसे में प्रॉफिट प्रॉपरली डिफाइंड नहीं है तो वो प्रायोरिटी नहीं हो सकता। नंबर टू, प्रॉफिट मैक्सिमाइज करने जाएँगे तो एक एक्सप्लॉइटर बन जाएँगे हम। हम अपने एम्प्लॉय से लेकर के अपने कस्टमर्स को सबको एक्सप्लॉइट कर रहे होंगे just in order to create more and more profit. So that is also not desired. वहीं पे wealth maximisation cares for brand image, cares for company's reputation, cares for what actually goes on to the share holder level. तो वो सारी चीजों को देखते हुए हम कह सकते हैं wealth maximisation is a better objective. अब जो ये मैंने बात कही है, ये कहानी सुनने में बड़ी अच्छी लगती है, इसको लिखते वक्त कई सारे पॉइंट्स को आपको मेंशन करना पड़ेगा। जैसे कि प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन में सबसे पहले आप देख सकते हैं कि इसके फेवर में जो आर्ग्यूमेंट जा रहे हैं उसमें पहला यही जा रहा है कि एक बिजनेस करता ही क्यों इंसान, बिजनेस करता है प्रॉफिट कमाने के लिए, तो ये अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। अच्छा आर्ग्यूमेंट है। नंबर टू, फ्यूचर कंटिजेंसी से डील करने के लिए प्रॉफिट होना बहुत ज्यादा जरूरी है। स्टार्टअप्स वगैरह के लिए यही तो बड़ा प्रॉब्लम है, प्रॉफिट ही नहीं है बुक्स में, कल को कुछ हुआ तो कैसे बचोगे। So yes, that is also a critical point. And तीसरा बोलता है profit is a significance of economic prosperity and efficiency. आप अपना काम अच्छे से कर रहे हो और एक सस्टेनेबल बिजनेस खुद के लिए क्रिएट कर रहे हो, ये प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन इंश्योर करता है, जो कि करता है, सही बात है। ये है arguments in favour of profit maximisation. पर इसी के आर्ग्यूमेंट्स अगेंस्ट में आता है पहला पॉइंट, एक्सप्लॉयटेशन कंसर्न्स। प्रॉफिट के पीछे भागोगे तो किसी ना किसी को एक्सप्लॉइट जरूर करोगे। नंबर टू, रिस्क को नेग्लेक्ट करते हो। आप प्रॉफिट के पीछे भागते हो तो आप अननेसेसरीली ज्यादा रिस्क लेते हो, which is not desired by a business. And इसके अलावा प्रॉफिट का जो वेगनेस है डेफिनेशन का, वो तो है ही। Nobody knows what is the true meaning of profit. For some this is accounting profit, for some this is economic profit. So ये है क्या, nobody knows, and that is why profit maximisation should not be your primary objective. वहीं पे वेल्थ मैक्सिमाइजेशन में आए तो we are concerned about maximising the shareholders wealth, which is, uh, related with the rise in the share price, which is our ultimate objective.
अच्छा, इसमें भी ना आर्ग्यूमेंट्स इन फेवर वगैरह और आर्ग्यूमेंट्स इन अगेंस्ट में भी लिखा हुआ है। आई वुड से इसमें ज्यादा लिखने की जरूरत ही नहीं है। आर्ग्यूमेंट्स इन फेवर में तो यही बात है कि भाई शेयर प्राइस तभी बढ़ेगा जब आप अपने एफिशिएंटली अपना बिजनेस कर रहे होंगे तब, और इसके अगेंस्ट में यही है कि यार ये सिर्फ शेयर होल्डर का भला सोचता है, जो कि सही भी बात है। आ, आप जब वेल्थ मैक्सिमाइजेशन की बात करते हैं तो आप वेल्थ मैक्सिमाइज करना चाहते हैं only for your share holders. What about the remainder stake holders? आपके बिजनेस में और भी तो लोग कनेक्टेड हैं, उनका भला कौन करेगा? तो ये एक लिमिटेशन तो है वेल्थ मैक्सिमाइजेशन का, but in spite of that wealth maximisation is a better objective than profit maximisation. ठीक है, गुड। आगे बढ़ते हैं सीएफओ के रोल पे। भाई सात नंबर के लिए ये क्वेश्चन एकदम आ सकता है। आएगा क्या क्या आप लिखोगे मुझे नहीं मालूम, क्योंकि ये रटने वाला टॉपिक है, बट फिर भी कुछ चीजें हैं जिसपे आप ख्याल रखना। जो इसका प्राइमरी प्रेमाइस बना हुआ है ना, वो प्रेमाइस इर्द, इस इर्द गिर्द बना हुआ है कि पहले के जमाने में जो सीएफओ होते थे उनका मेन काम यही होता था कि भाई ठीक है पैसा कहां से आएगा, कहां लगाना है, कितना डिविडेंड देना वगैरह। बट आज के जमाने में सीएफओ की जो नीड्स हैं या सीएफओ के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो स्ट्रैटेजिक भी हो चुके हैं, यानी बिजनेस किस डायरेक्शन में जाएगा, बिजनेस में क्या हमें स्ट्रैटेजी बनानी चाहिए, ये सब चीजों में भी सीएफओ का इंक्लूजन हो गया है। इसी के इर्द गिर्द ये पूरा आंसर लिखा हुआ है। यहां लिखा हुआ है कि आजकल स्ट्रैटेजिक फिगर हो गया है सीएफओ का, इसका काम फंड्स एस्टिमेट करना, मैनेज करना कैपिटल, वर्किंग कैपिटल मैनेज करना, स्टेक होल्डर के रिटर्न्स का ख्याल रखना, ये सब तो है ही। इसके अलावा कंप्लायंस का काम देखना ये भी है, एक्सटर्नल इन्फ्लुएंसेस का अपने बिजनेस पे इवैल्यूएशन करना कि किस तरह पॉलिटिकल सिनेरियो बदलेगा तो हमारा बिजनेस कैसे चेंज होगा एंड सो ऑन, ये सब सोचना आज के डेट पे सीएफओ का काम है। सो बोल सकते हैं कि आज की डेट पे इनका रोल हो गया है स्ट्रैटेजिक, यानी कि इनको सिर्फ एक तरफा बातें नहीं सोचनी, इनको मल्टी डायमेंशनल चीजें सोचनी है, एंड यही सीएफओ के मेन ऑब्जेक्टिव्स आज के दिन पे हो गए हैं। So role of CFO is a very good contestant for a seven marks question, beware, लिखने लायक स्थिति में आ जाना। ओके, फाइनेंस मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज में भाई यही है कि फंड्स को लेकर के अच्छे से प्लानिंग करे, रेजिंग करे, एलोकेशन करे और कंट्रोलिंग करे। इसके अलावा वो तीनों जो स्कोप है हमारे उसका काम अच्छे से करे, रिसोर्स एलोकेशन एफिशिएंटली करे। ये फाइनेंस मैनेजर के मेन मेन काम है। मतलब काम क्या होता है, काम है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, रिस्क एंड रिटर्न वाला छोटा सा टॉपिक था। बच्चे बोल रहे थे सर इसका थ्योरी, इसका थ्योरी, कुछ नहीं है इसके थ्योरी में। दो छोटे टॉपिक है शुरुआत में, एक है एक्स एंटी और एक है ex post return. Ex ante usually return, जब हम फॉरकास्ट कर रहे हैं कोई रिटर्न को तो उसे हम कहते हैं एक्स एंटी, और एक्स पोस्ट होता है जो रिटर्न हमने ऑलरेडी देख लिया है अपने बुक्स में। इसे हिस्टोरिकल वर्सेस एस्टिमेटेड का एक डिबेट बना सकते हैं आप, और यही चीज यहां लिखा है। एक्स एंटी का मतलब होता है एंटिसिपेटेड फ्यूचर रिटर्न्स, यानी जो हुआ नहीं है हो सकता है, और वहीं पे एक्स पोस्ट है जो हो चुका है, हिस्टोरिकल रिटर्न्स है। हिस्टोरिकल रिटर्न्स की भी अपनी महिमा है, आप हिस्टोरिकल रिटर्न्स को देख करके ही तो अंदाजा लगाते हो कि फ्यूचर में क्या हो सकता है, एंड इसीलिए ex post return can be a very good input when you are trying to predict the future results as well.
आगे एक और डिस्टिंक्शन है between systematic and unsystematic risk. हमने सीएपीएम में जो बीटा पढ़ा था उसको पढ़ाते वक्त मैंने कहा था कि ये होता है सिस्टमैटिक रिस्क, और सिस्टमैटिक रिस्क क्या होता है? ऐसे रिस्क जो आपके कंट्रोल में नहीं है, आपके इर्द गिर्द जो इकोनॉमिक वेरिएबल्स हैं जो कि चेंज हो रहे हैं और आप उन पे कुछ नहीं कर सकते, वो सारे के सारे आपके लिए हैं सिस्टमैटिक रिस्क। जैसे कि इन्फ्लेशन, जैसे कि इंटरेस्ट रेट में आने वाले चेंजेस, जैसे कि फॉरेक्स मूवमेंट। तो ये सारी चीजों पे आपका कोई कंट्रोल नहीं है। अगर ये सारी चीजें आपके कंट्री में इंपैक्ट डाल रही हैं तो आपके बिजनेस पे भी डालेंगी। You can not control it, you can not diversify this, ठीक है। इसे हम कहते हैं सिस्टमैटिक रिस्क। सीएपीएम की थ्योरी यही कहती है कि इस रिस्क को क्योंकि आप डाइवर्सिफाई नहीं कर सकते तो आपको रिटर्न सिर्फ इस रिस्क के लिए मिलना चाहिए। जो एक्स्ट्रा रिटर्न मिलता है ना, अरे ज्यादा रिस्क लेते हो तो ज्यादा रिटर्न मिलता है ना, तो वो ज्यादा रिस्क सिर्फ सिस्टमैटिक लोगे तो ही होगा। अनसिस्टमैटिक रिस्क वो होती है जो आपकी गलतियों की वजह से या आपके फर्म स्पेसिफिक, अ, रीजन से हो रही है। अब कई फर्म्स हैं जो कि फॉर एग्जांपल ओवर कंसंट्रेटेड है एक प्रोडक्ट पे। एग्जांपल के तौर पे पिडिलाइट। पिडिलाइट का मेन बिजनेस बोल सकते हैं आज के डेट पे तो बहुत डाइवर्सिफाइड है, पर एक बार के लिए मान लेते हैं पिडिलाइट सिर्फ फेविकॉल पे डिपेंडेंट होता एंड कोई ऐसी टेक्नोलॉजी आ जाती जिससे फेविकॉल का जो जोड़ है उससे भी फास्टर कोई और चीज है जो कि फर्नीचर को फिक्स कर रही है। जैसे फेविकॉल में भी तो वेट करना पड़ता है ना, ओवरनाइट उसको चिपका के रखो तब जाकर के वो चिपकता है। व्हाट इफ एक ऐसी टेक्नोलॉजी आ जाए, एक ऐसी आयरन आ जाए जिससे एक बार में ही आपकी सनमाइका वगैरह सब कुछ अटैच हो जाती है आपके प्लाई पे, तब तो भाई पूरा बिजनेस चेंज हो जाएगा। ऐसे में ये बिजनेस सिर्फ इंपैक्ट करेगा पिडिलाइट को और किसी को भी नहीं करेगा, ये जो चेंज आया। और इसी को हम कहते हैं अनसिस्टमैटिक रिस्क। सीएपीएम की थ्योरी ये कहती है कि आपको अगर अपना पोर्टफोलियो बनाना है तो क्यों सिर्फ पिडिलाइट खरीदते हो, सारी चीजें खरीदो, पिडिलाइट भी खरीदो, ब्रिटानिया भी खरीदो, बजाज फाइनेंस, रिलायंस सब खरीद लो, क्योंकि जब आप ज्यादा चीजें खरीदोगे तो कल को कोई ऐसी चीज आई जिसने एक कंपनी को इंपैक्ट भी किया तो आपके पोर्टफोलियो पर उसका ओवरऑल इंपैक्ट बहुत कम होगा। इसे हम कहते हैं अनसिस्टमैटिक रिस्क। जाहिर सी बात है ये डाइवर्सिफाइबल है, यानी आप ज्यादा एक्सपोजर क्रिएट करके इसको रिड्यूस कर सकते हो। या यही बात लिखी है कि ये अनकंट्रोलेबल है एक्सटर्नल रीजंस की वजह से, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, सोशल चेंजेस की वजह से है। It can not be mitigated through diversification, ये है सिस्टमैटिक रिस्क। अनसिस्टमैटिक रिस्क में लिखा है डाइवर्सिफिकेशन का मजा ले सकते हो और ये कंट्रोलेबल फैक्टर्स की वजह से हो रहा है। Given you a very good example on this. चलो आगे बढ़ते हैं, सीएपीएम की बात करते हैं। सीएपीएम आ गया, इसके ऊपर जब क्वेश्चन आएगा तो आपको जाहिर सी बात है इसके अजम्पशंस वगैरह सब लिखने पड़ेंगे। सात नंबर के लिए ये पूरा ब्रॉड टॉपिक हो सकता है, ठीक है। सो सीएपीएम के लिए बी प्रिपेयर्ड। सबसे पहले सीएपीएम को जो इजाद किया, जिन्होंने इन्वेंट किया, वो थे विलियम एफ शार्प, ठीक है, और जॉन लिंटनर। तो इन दोनों ने इसको इन्वेंट किया। हालांकि ये प्रॉपरली बेस्ड आउट है on the theory developed by Harry Markowitz, जिसे हम कहते हैं मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरी।
आप आगे जाकर के जो अपने फाइनल में एसएफएम पढ़ोगे वहां पे इन चीजों के बारे में और ज्यादा गहराई में पढ़ोगे। फॉर the timing इसकी चर्चा करने की ज्यादा जरूरत नहीं है, दो तीन लोगों के नाम याद रख लेना। आगे इसका जो मेन फीचर है सीएपीएम का वो है रिस्क और रिटर्न के रिलेशनशिप को शो करना। अब आप सोचोगे ये कैसे होता है? होता है सीएपीएम का फॉर्मूला होता है केई या फिर RE is equal to RF plus RM minus RF into beta. So if you will look keenly, तो आपका जो एलएचएस है वो रिटर्न साइड को प्रेडिक्ट कर रहा है और जो आपका आरएचएस है वो रिस्क की बात कर रहा है। So clearly there is some sort of relationship that is going between return and risk, and this is our first point here. ये पहला फीचर है। दूसरा फीचर ये है कि सीएपीएम डाइवर्सिफिकेशन को महत्व देता है। ये अपने रिस्क में सिर्फ बीटा को कंसिडर करता है, यानी सिर्फ सिस्टमैटिक रिस्क को कंसिडर करता है। तो जितनी भी अनसिस्टमैटिक रिस्क है उसको ये मानता है कि वो डाइवर्सिफाइबल है। तीसरा, ये बीटा की बात करता है तो वो तो हमें पता ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगर हम इसके अजम्पशंस की बात करें तो काफी सारे अजम्पशंस हैं। इन्वेस्टर लेवल पे इन्वेस्टर के लिए दो अजम्पशंस लिए गए हैं। नंबर वन, इन्वेस्टर रैशनल है। रैशनल का मतलब होता है पगला नहीं है। अब आप हंसोगे इस बात पे, बट यार सही मा-, सही मायने में यही है कि ये पगला नहीं है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक पर्टिकुलर रिस्क लेवल पे बोलूं कि एक पर्टिकुलर रिस्क लेवल पे दो म्यूचुअल फंड मिलते हैं, एक पे दस परसेंट का रिटर्न है और एक पे पंद्रह परसेंट का रिटर्न है। आप कौन सा चॉइस करोगे? पंद्रह परसेंट बोल रहे हो ना, तो आप रैशनल हो। बट कई पगले लोग हैं जो अभी दस परसेंट लिखेंगे, इधर कमेंट में आके लिखेंगे, तो भाई पगले लोग जो हैं वो हो गए इरेशनल, और जो ठीक ठाक लोग हैं वो है रैशनल। यही चीज को यहाँ पे अज्यूम किया गया है कि that investors are rational here. अगर वो रिस्क ज्यादा लेंगे तो फिर वो ज्यादा रिटर्न भी मांगेंगे। ये एक नॉर्मल सोच है और इस नॉर्मल सोच को अज्यूम किया गया है। नंबर टू, यहाँ होमोजेनस एक्सपेक्टेशन को भी अज्यूम किया गया है, यानी सारे लोग एक जैसा सोचेंगे। तो ये दोनों पॉइंट्स मिला लें तो इसका मतलब ये है कि दुनिया में कोई पगला नहीं है, ठीक है, सारे लोग दिमाग से सही हैं और सारे लोग एक जैसे हैं, ठीक है। नंबर टू, मार्केट को लेकर के भी काफी अजम्पशंस हैं जो कि आमतौर पे हम लेते हैं, हर थ्योरी में लेते हैं। नंबर वन, इंफॉर्मेशनली अवेलेबिलिटी, इसका या इंफॉर्मेशनल एफिशिएंसी भी कह सकते हैं आप इसे। इसका मतलब हुआ कि मार्केट में जो भी इंफॉर्मेशन है वो सबके पास है, ऐसे कोई भी चुनिंदा लोग नहीं है जिनको इंफॉर्मेशन पहले मिलती है, यानी कोई भी डोमिनेंट इंडिविजुअल नहीं है। तीसरा, अनलिमिटेड बोरोइंग और लेंडिंग हो सकती है, और वो भी किस पे पता है? रिस्क फ्री रेट पे। आपको कोई भी बोरोइंग करना है या कोई भी लेंडिंग करना है, आप रिस्क फ्री रेट पे कर सकते हो। यकीन मानो ये प्रैक्टिकल वर्ल्ड में होल्ड नहीं करता। एंड फोर्थ पॉइंट है मार्केट परफेक्शन। मार्केट परफेक्शन का मतलब होता है नो टैक्सेस, काश ऐसा होता, नहीं है ऐसा। Number two, no transaction cost, ये भी नहीं है क्योंकि ब्रोकरेज वगैरह लगता है। तो ये सारे जो अजम्पशंस लिए हुए हैं मार्केट परफेक्शन को लेकर के, ये भी गलत है। And I wonder why people still use CAPM while valuation, तो वो मुझे समझ में नहीं आता, अजम्पशन तो मीट ही नहीं होते।
एनीवेज आगे बढ़ते। Next we have a new chapter. चलो पहला चैप्टर फिनिश, सो इसके लिए कंग्रेचुलेशंस। सेकंड चैप्टर में चलते हैं, institutions and instruments in financial markets. I believe ये फर्स्ट चैप्टर से भी ज्यादा डेंजरस चैप्टर है और यहां से क्वेश्चन आने के चांस उससे भी ज्यादा है। हाँ, इन दो चैप्टर्स के बाद प्रोबेबिलिटी अपने आप कम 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 होती जाएगी, लेकिन इन दो चैप्टर्स का तो खासा रेलिवेंस है, तो इस चैप्टर को भी ध्यान से सुनिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। इस चैप्टर में सबसे पहले हम बात कर रहे हैं about financial system and financial intermediaries. तो भाई कोई भी देश का फाइनेंशियल सिस्टम तीन पिलर्स पे खड़ा रहता है। नंबर वन उसके फाइनेंशियल मार्केट्स, नंबर टू इसके फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज एंड नंबर थ्री इसके फाइनेंशियल रेगुलेटर्स। वेल, तीनों ही एग्जाम्पल के साथ मैं डील करता हूं, आपको समझ में आ जाएगा। इंडिया में फाइनेंशियल मार्केट में जैसे कि हमारा स्टॉक मार्केट है, क्या स्टॉक मार्केट एक फाइनेंशियल मार्केट है? हाँ। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इक्विटी सिक्योरिटीज का लेवा बेची हो जाता है, ठीक है, अच्छी बात है। इसके इंटरमीडियरीज कौन है? बहुत सारे हैं, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स हैं, डिपॉजिटरीज हैं, ठीक है, बैंक्स हैं, बहुत सारे हैं जो मिलकर के इंश्योर करते हैं कि आप स्टॉक मार्केट में अच्छे से ट्रेड कर पाए, ठीक है, ब्रोकर्स हैं। तो ये सारे के सारे आपके हो गए intermediaries. And then we have financial regulators. Talking of stock market, हमारे स्टॉक मार्केट का जो रेगुलेशन है वो सेबी के हाथ में है, तो SEBI is responsible to oversee की स्टॉक मार्केट अच्छे से परफॉर्म कर रहा है कि नहीं कर रहा। अब यही चीज आप कहेंगे कि और भी जगह बता दो भैया, तो जैसे स्टॉक मार्केट है वैसे ही इंश्योरेंस एक है, इंश्योरेंस री इंश्योरेंस, उसमें आईआरडीए का रोल है, ठीक है, बैंकिंग है, बैंकिंग में आपका आरबीआई का रोल है। सो इस तरह कई सारे मार्केट्स हैं हमारे लिए और उन मार्केट्स में अलग-अलग इंटरमीडियरीज और रेगुलेटर्स प्रेजेंट हैं। ये सारे लोग मिलकर के एक फाइनेंशियल सिस्टम को बनाते हैं, ठीक है। Number two is classification of financial institutions. Financial institutions में देखो बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस होते हैं, तो जाहिर सी बात है इसमें बैंक्स आ जाती हैं। नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं जहां पे अपने एनबीएफसीज वगैरह आ सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा financial intermediaries and non financial intermediaries भी होते हैं जो कि, अ, इन बैंक्स तक बीच में पहुंचने के लिए हमारे को मदद करते हैं, ठीक है। They link savers and investors. Okay, Reserve Bank of India पे आते हैं। अ, जो अभी आपका मॉडल क्वेश्चन पेपर्स हैं उन पे इस तरह के क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। सो उसी के बेसिस में मैं कह सकता हूं कि सात मार्क्स के लिए ये सब क्वेश्चंस काफी रेलिवेंट है, सात या आठ, ठीक है, मैं एकदम गारंटी के साथ नहीं बोल रहा सात आठ आएगा, लेकिन यहाँ पे ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट बन सकता है। अ क्वेश्चन वाज आस्क्ड, जितना मुझे याद आ रहा है एक जगह, और वो क्वेश्चन था on the role of RBI, ठीक है ना। तो रोल ऑफ आरबीआई तो यार मुझे कहीं दिख नहीं रहा है, आई थिंक ओवरऑल हाँ मेन फंक्शंस में आ जाएगा, हाँ रोल ऑफ आरबीआई में मेन फंक्शंस आ जाएगा। सो, इस तरह के क्वेश्चंस ऑब्वियसली एग्जाम में आ सकते हैं। तो आरबीआई के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकारी आपको होनी चाहिए ताकि आप उस आंसर में कुछ लिख पाओ। नंबर वन, आरबीआई को एस्टैब्लिश किया था 1935 में, हाँ आजादी से पहले। इसके अलावा आरबीआई का ओवरऑल स्ट्रक्चर ये है कि आरबीआई को ओन करती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, और वो भी wholly own, 100% ownership lies with government of India. यहाँ पे एक गवर्नर साहब होते हैं, जाहिर सी बात है आरबीआई में एक गवर्नर होते हैं, चार डेप्यूटी गवर्नर्स भी होते हैं। चार डेप्यूटी गवर्नर्स जो होते हैं आमतौर पे इसी में से कोई ना कोई आगे जाके गवर्नर बन जाता है। जस्ट आपकी जानकारी के लिए कह रहा हूं, लिखने की कोई जरूरत नहीं है।
इसके अलावा we have non official directors as well, जिसमें से बोलते हैं चार डायरेक्टर्स अलग-अलग लोकल बोर्ड्स को रिप्रेजेंट करते हैं और दस डायरेक्टर्स सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से नॉमिनेटेड रहते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट के दो रिप्रेजेंटेटिव भी रहते हैं। साल में कम से कम छह मीटिंग इन लोगों को करनी होती है और एक मीटिंग कम से कम क्वार्टरली करनी पड़ती है। यह है आरबीआई के लिए रिक्वायरमेंट्स इसके स्ट्रक्चर की। इसके अलावा इसके कमिटीज बहुत सारी होती हैं, अलग-अलग कामों को देखने के लिए अलग-अलग कमिटीज हैं। अगर आप इसको पढ़ना चाहें तो मैं इसको आरसी मार्क कर चुका हूं, यानी कि रीडिंग कैटेगरी है, आप आराम से इसको पढ़ सकते हैं अगर आप कमिटीज के बारे में जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो। हालांकि मैं बता दूं कुछ भी पता नहीं है, यही क्वेश्चन सात नंबर के लिए आ सकता है, तो थोड़ा बहुत पढ़ना इज बेनिफिशियल, पढ़िएगा जरूर। ऐसे ही अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो मैनेजमेंट और स्ट्रक्चर की बात वैसे हमें थोड़ी बहुत आइडिया लग गई है। हमें पता है एक गवर्नर, चार डेप्यूटी गवर्नर्स, दस सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव, चार लोकल बोर्ड से और दो गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के डायरेक्ट रिप्रेजेंटेटिव्स। इसके अलावा और क्या क्या था यार, छह बार मीटिंग होती है, एक बार क्वार्टरली मीटिंग होती है। हमें कुछ बेसिक्स तो पता है, तो उनके बेस पे हम इसका क्वेश्चन लिख सकते हैं, फिर भी आप अगर चाहें तो पढ़ सकते हैं। मेन ऑब्जेक्टिव्स, अब मेन ऑब्जेक्टिव्स या फिर फंक्शंस ऑफ आरबीआई की बात करें तो आरबीआई बहुत सारे काम करता है। हालांकि ये क्वेश्चन हमने इकोनॉमिक्स में पहले भी पढ़ा हुआ है, मतलब क्लास इलेवन ट्वेल्व में भी पढ़ा हुआ है, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, या फिर भी थोड़ा डिस्क्रिप्टिव वे में मैंने समझाया है। नंबर वन, आरबीआई का मेन काम है मॉनेटरी अथॉरिटी एस्टैब्लिश करना, यानी कि इंडिया का मॉनेटरी सिस्टम कैसे चलेगा कौन देखेगा, आरबीआई। आरबीआई के तीन बड़े ऑब्जेक्टिव्स हैं। नंबर वन, प्राइस स्टेबिलिटी, यानी कि keeping inflation under check. Number two, adequate flow of credit, यानी कि बैंकिंग सिस्टम में मनी सप्लाई को इंश्योर करना, जिस पर्टिकुलर सेक्टर में लोन पहुंचने चाहिए वहां पे इंश्योर करना कि लोन पहुंचे, ये सब काम किसका है, आरबीआई का। इसके अलावा ओवरऑल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, जिसमें हमारे फॉरेक्स रिजर्व से लेकर के हमारी आ, बाकी सारी छोटी मोटी चीजें, ये सारी चीजों की जरूरतें आरबीआई को इंश्योर करनी होंगी। ठीक है, मॉनेटरी अथॉरिटी के बाद में नेक्स्ट आता है मॉनेटरी पॉलिसी। मॉनेटरी पॉलिसी यार बहुत बड़ा टॉपिक है, जिसमें आरबीआई हर तीन महीने में एक बार आकर के कुछ ऐसे मेजरमेंट्स और कुछ ऐसे मेजर्स के थ्रू हमारी मनी सप्लाई और हमारी इंटरेस्ट रेट को इन्फ्लुएंस करता है। इसमें आते हैं सबसे पहले हमारे डायरेक्ट इंस्ट्रूमेंट्स। डायरेक्ट इंस्ट्रूमेंट्स हमारे मनी सप्लाई को डायरेक्टली इंपैक्ट कर सकते हैं, जिसमें सीआरआर, एसएलआर और रीफाइनेंस फैसिलिटीज इंक्लूडेड है। इसमें दो पॉइंट्स तो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना उनका। सीआरआर क्या होता है? सीआरआर होता है कि जितनी भी कमर्शियल बैंक्स होती हैं उन सबको, इनफैक्ट कमर्शियल बैंक्स क्यों, इसमें और भी आते हैं, आरआरबीज भी आते हैं शायद, जो भी जितनी भी कमर्शियल बैंक्स हैं उन सारे कमर्शियल बैंक्स को अपने जो ओवरऑल डिपॉजिट्स हैं उनके पास, उसका एक सर्टेन परसेंटेज, आमतौर पे ये चार परसेंट के आसपास का फिगर होता है, वो आरबीआई के पास जमा करना होता है। Now this is a tool जिसके थ्रू आरबीआई क्रेडिट्स को एक्सपैंड या फिर लूजन कर सकती है, एंड ये चीज सीआरआर के थ्रू होती है। इसी तरह एक और टर्म होता है SLR, which is statutory liquidity ratio, और इसमें मेन काम यही होता है कि आपको अपने डिपॉजिट्स का लगभग बीस परसेंट तक का हिस्सा या तो गोल्ड में या तो फिर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करना पड़ता है एज अ बैंक।
ये आरबीआई के पास जमा नहीं रहता, आपके खुद के पास रहता है, लेकिन आपको यस इतने की सिक्योरिटी या फिर गोल्ड रिजर्व मेंटेन करना पड़ता है। तो ये चीज भी यहाँ पे मेंशन की हुई है। ये दोनों के थ्रू मनी सप्लाई को डायरेक्टली इन्फ्लुएंस कर सकती है आरबीआई। इसके अलावा इनडायरेक्ट इन्फ्लुएंस हो सकता है थ्रू वेरियस रेट सेटिंग वगैरह वगैरह, जैसे कि LAF. LAF is basically the facility through which RBI sets two rates. Number one is repo and number two is reverse repo. जिनको जानकारी नहीं है उनको मैं बता दूं, रेपो वो रेट होती है जिस रेट पे आरबीआई कमर्शियल बैंक्स को लोन देती है, एंड अगर कमर्शियल बैंक को अपने पैसे जमा कराने हैं आरबीआई के पास तो उस पर रिवर्स रेपो लागू होता है। ठीक है, so we have repo and reverse repo. जाहिर सी बात है ये रेपो और रिवर्स रेपो दोनों मिला करके एक फैसिलिटी का नाम बनता है, याद रखना, इसी को हम कहते हैं एल ए एफ, एमसीक्यू के लिए भी रेलेवेंट है। इसके अलावा एक कॉरिडोर की बात आती है, कॉरिडोर पे हम आएंगे बाद में, उससे पहले हम आते हैं ऑफ एमएसएफ। अब क्या होता है, जब कमर्शियल बैंक्स लोन लेती है आरबीआई से तो वो तो एक फाइनेंसिंग तरीका है ही, बट कई बार जो लोन लिया, जो रेपो में पैसा ले लिए हैं, उससे और ज्यादा पैसे की दरकार पड़ती है। अब वो कहां से ले, तो उसके लिए आरबीआई एक इनडायरेक्ट रूट चलाती है जिसे हम कहते हैं एमएसएफ। और ये एमएसएफ बेसिकली ये होता है कि जो आपकी सीआरआर और एसएलआर की रिक्वायरमेंट्स है, आप उनको ब्रीच कर दो up to a certain level, आपके ऊपर एक पेन, पेनल्टी रेट लगती है, ये बात सही है, लेकिन फिर भी ये आपका लास्ट रिजॉर्ट लेंडिंग है और ये लास्ट रिजॉर्ट लेंडिंग को ही एमएसएफ का नाम दिया गया है आरबीआई के हिसाब से। तो MSF is basically a rate which is a little higher, ठीक है, जो हमें रेपो रेट मिलती है रेपो से थोड़ी हाई होती है, एंड इसीलिए एमएसएफ और रेपो दोनों मिलकर के एक कॉरिडोर बनाते हैं जिसमें एक लो रेट और एक हाई रेट मिला करके अपना पूरा इंटरेस्ट रेट का इकोसिस्टम डिजाइन करते हैं। इसी को हम कहते हैं corridor. This is MSF and reverse repo rate दोनों इकट्ठे। अच्छा, रिवर्स रेपो और एमएसएफ है, सॉरी my bad, repo और रिवर्स रेपो में रिवर्स रेपो और नीचे होता है। So basically this is our MSF जो कि सबसे ऊपर की रेट होती है, यहां कहीं रेपो होती है, रेपो से भी नीचे होती है रिवर्स रेपो। तो ये मिलकर के ये जो है ये बनता अपना कॉरिडोर। क्लियर? तो इसी को हम कहते हैं कॉरिडोर। इसके अलावा बीच में एक ओपन मार्केट ऑपरेशंस भी होते हैं। ओपन मार्केट ऑपरेशन में RBI is actively issuing and repurchasing government securities. ये भी एक तरीका है जिसके थ्रू हम लोग मनी सप्लाई को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं इकोनॉमी में। इसके अलावा बैंक रेट सेट करना, एमएसएस सेट करना, ये छोटी मोटी चीजें हैं जो आरबीआई और करता है indirectly to influence money supply. RBI issuer of currency है, ये हमें पहले से पता है। फंक्शंस पूछे तो ये पॉइंट लिख देना बस, इसके अंदर लिखने की कुछ भी जरूरत नहीं पड़ेगी। RBI is banker and debt manager of the government, which is also true. Government का बैंकर कौन? आरबीआई, आरबीआई, ठीक है। इसके अलावा गवर्नमेंट को वक्त वक्त पे जब लोन की जरूरत पड़ती है तो उन लोन को इशू करना और उस पैसे की अकाउंटिंग और प्रॉपर करना, ये सब आरबीआई का ही काम है।
बैंकर्स, बैंकर टू बैंक्स, तो बैंक को पैसे की जरूरत पड़ती है, कौन देता है? आरबीआई। आरबीआई, क्या बात है, नारे लग रहे हैं। रेगुलेटर टू बैंकिंग सेक्टर, एकदम सही बात है, आरबीआई रेगुलेट करता है सारी बैंक्स को, और उसमें आते हैं commercial banks, urban cooperative banks and also RRBs. इसके अलावा एनबीएफसीज को भी आरबीआई रेगुलेट करता है। सो जो लोग ये सोचते हैं सिर्फ बैंक्स को रेगुलेट करता है आरबीआई, नहीं, और भी एरियाज है जहां आरबीआई का रेगुलेशन है, याद रखना। आगे बढ़ते हैं फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट को लेकर के। भाई फॉरेक्स रिजर्व भी कौन मेंटेन करता है? आरबीआई। लेवा बेची कौन करता है? आरबीआई। सो ये रेगुलेट करता है हमारा एक्सटर्नल सेक्टर ट्रांजैक्शन, इंश्योर करता है smooth domestic foreign exchange and manage करता है foreign currency, uh, assets and gold reserves. Just एक रेफरेंस के लिए आपको मैं समझा देता हूं, जिस यूट्यूब चैनल पे आप ये वीडियो को देख रहे हैं, इस यूट्यूब को मैंने मोनेटाइज कर रखा है, यानी there is a bit of money that comes into, uh, our account, ठीक है। और ये मोनेटाइज करने के रीजंस एकदम सिंपल है, there are few lectures which we provide for free and nothing is for free, so naturally you watch certain ads and we get monetary, uh, benefit because of that, although that is very less but still that is a way of earning. तो जो टीचर्स भी मोनेटाइज करते हैं उनका प्राइमरी ऐसे ही हिसाब किताब रहता है। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि ये मोनेटाइजेशन के जब पैसे हमारे अकाउंट में आते हैं, सो आरबीआई के नियमों के हिसाब से हमें अलग से केवाईसी भी करनी पड़ती है। Why all of that? हमें फेमा वेमा के रूल्स के हिसाब से फॉर्म्स भरने पड़ते हैं। क्यों सर? इसलिए क्योंकि ये पैसा आ रहा है डॉलर्स में, और डॉलर्स मतलब फॉरेन करेंसी, फॉरेन करेंसी मतलब आरबीआई के नियम लागू होंगे, आरबीआई के नियम लागू होंगे तो हमारी बैंक से हमारे पास कॉल आएगा या फिर मैं मेल आएगा कि सर आओ और केवाईसी कंप्लीट करके जाओ। So this is how it is. हर बार नहीं होता है बट साल दो साल में एक बार जाना ही पड़ता है। ओके, इसके अलावा यार हमारा ओवरऑल पेमेंट सिस्टम और सेटलमेंट सिस्टम को भी रेगुलेट करने का काम आरबीआई का है। अगर हम बात करें अबाउट हमारा, हमारा यूपीआई इंटरफेस, एनईएफटी, आरटीजीएस, ये सारी चीजें कौन लेके आया? आरबीआई। आरबीआई। तो आरबीआई का ये भी काम है कि हमारे पेमेंट और सेटलमेंट सिस्टम्स को इंश्योर करे, उसकी स्मूथ फंक्शनिंग इंश्योर करे। अब इसके आगे यार ये खत्म ही नहीं हो रहा है, ये लिस्ट बहुत बड़ा है, आप जितने पॉइंट्स हैं उतने पॉइंट्स और इसमें ऐड कर सकते हैं। I made it a reading category. आगे बढ़ते हैं कमर्शियल बैंक्स की तरफ। कमर्शियल बैंक्स मतलब आईसीआईसीआई बैंक, एचडीएफसी बैंक वगैरह जो काम करता है वही काम कमर्शियल बैंक्स है। और कमर्शियल बैंक्स में सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा, there are few things that you have to remember. Commercial bank को शेड्यूल्ड बैंक्स बोलते हैं, यानी कि इसको आरबीआई के एक्ट में शेड्यूल में डाला गया है, यानी लिस्ट में डाला गया है। तो जिन भी बैंक्स का नाम इस लिस्ट में है वो शेड्यूल्ड बैंक्स हैं। 1934 में ये एक्ट आया था, 1935 में आरबीआई आया था। इनके ऊपर कुछ कंडीशंस रखी गई, जिसमें पहली कंडीशन ये है कि पेड अप कैपिटल और रिजर्व कम से कम 5 लाख का होना चाहिए। बहुत ही पुराना नियम है बट जो भी है, है। इसके अलावा इनका मेन काम होना चाहिए कि डिपॉजिटर से पैसे लेंगे एंड कॉर्पोरेशन के फॉर्म में होना चाहिए, यानी आप एक एलएलपी बना करके या फिर एक पार्टनरशिप बना करके एक बैंक लॉन्च नहीं कर सकते। It has to be in a structure of a company. Okay, इसके अलावा यहाँ पे ये बोला है कि, अ, इनको आरबीआई से रेमिटेंस मिलना शुरू हो जाता है। Once you have scheduled your bank with RBI, तो आरबीआई की तरफ से आपको पैसे मिलने शुरू हो जाते हैं थ्रू रेपो रेट वगैरह। और इसके अलावा आपको, अ, रिजर्व बैलेंस मेंटेन करना पड़ता है आरबीआई के हिसाब से, यानी जो सीआरआर और एसएलआर की रिक्वायरमेंट है उसका पालन आपको करना पड़ता है।
नॉन शेड्यूल्ड बैंक्स भी हैं, इनको भी सीआरआर का रिक्वायरमेंट तो फुलफिल करना ही है और इनको आरबीआई से लोन आमतौर पे नहीं मिलता, एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस में मिलता है। और इनमें भी प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर बैंक्स होती है, यानी कमर्शियल बैंक्स में तो प्राइवेट और पब्लिक होती ही थी, वो तो हमें पता ही है भैया, एसबीआई पब्लिक है और प्राइवेट में एचडीएफसी बैंक है, करेक्ट। वैसे ही नॉन शेड्यूल्ड बैंक्स में भी प्राइवेट और पब्लिक दोनों हो सकते हैं, इनको भी सीआरआर की रिक्वायरमेंट का पालन करना पड़ता है, लेकिन इनको आरबीआई की तरफ से आमतौर पे लोन नहीं मिलता। अब बैंकिंग सिस्टम की अगर हम बात करें तो यार बैंकिंग में बहुत सारे फायदे हैं। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट फंक्शंस है बैंक के जो वो हमारे लिए फुलफिल करते हैं। नंबर वन, हमारे अकाउंट में कोई पैसा दे तो लेता कौन है? Bank, accepting, accepting deposits. Number two, loans देना। Number three, credit creation. Credit creation is a process where depositor will deposit only hundred rupees but it will become one thousand rupees, correct. तो वो कैसे होता है? वो होता है क्रेडिट क्रिएशन का प्रोसेस। इसमें एक नहीं बल्कि अनेकों कमर्शियल बैंक्स इकट्ठे काम करती है, इनफैक्ट पूरा नेटवर्क काम करता है, तब जाकर के क्रेडिट क्रिएशन का काम होता है। Cheque system, remittance of fund, ये सारा काम ऑब्वियसली एक बैंक करता है। ये हमारे फंक्शंस ऑफ कमर्शियल बैंक में डायरेक्ट फंक्शंस। इसके अलावा नॉन बैंकिंग फंक्शंस भी है जो कि हमारे सेकेंडरी फंक्शंस हैं, उनमें आते हैं हमारी एजेंसी सर्विसेज और जनरल, uh, यूटिलिटी सर्विसेज। एजेंसी में आते हैं जहां पे हमारे एजेंट के तौर पे हमारा बैंक हमारा काम करता है। Best example of it would be standing charges. अब ये बहुत आसान छोटी-छोटी चीजों के लिए आप यूज कर सकते हैं। आपने किसी को पेमेंट करना ही है, पेमेंट करनी है कल, आप आज ही अपने बैंक को एक स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन दे सकते हो कि कल पेमेंट कर देना, bank will do the payment. आपका नेटफ्लिक्स का रिचार्ज अपने आप होता है कि नहीं होता है? भाई मैंडेट अभी भी हो रहा है क्या? एग्जाम सर पे होता है तो नहीं करते हैं रिचार्ज, ठीक है। बट एनीवेज, अगर आपका कोई भी स्टैंडिंग चार्ज दिया हुआ है कि भाई नेटफ्लिक्स का मेरा ना रिचार्ज अपने आप हो जाना, तो मैंडेट हम दे देते हैं और कौन करता है? बैंक करता है। तो ये एजेंसी सर्विस हो गई। इसके अलावा बिल विल की पेमेंट, कस्टमर, अ, प्रॉपर्टी की अगर ट्रस्टी कुछ मेंटेन करना पड़ता है या एजेंट बन के काम करना पड़ता है, तो ये सारा काम यहाँ पे होता है बैंक की तरफ से। जनरल यूटिलिटी सर्विसेज में यार हमें लॉकर की फैसिलिटी मिलती है, एटीएम की फैसिलिटी मिलती है, फॉरेन एक्सचेंज ऑपरेशंस हो सकते हैं, प्रोविडेंट फंड के अकाउंट्स भी हमारे बैंक मेंटेन करता है, तो ये हमारे जनरल यूटिलिटी में आ जाते हैं। नॉन बैंकिंग कंपनी क्या होती है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन क्या होती है, इसके ऊपर एक एक्सीलेंट डेफिनेशन है। एक्सीलेंट डेफिनेशन इसलिए क्योंकि अगर, क्योंकि मेरी इच्छा है, मैं फ्रैंकली बताता हूं, मेरी इच्छा है कि मैं अपने लाइफ में कभी ना कभी एक एनबीएफसी बनाऊं। इस एनबीएफसी का मेन काम ऑब्वियसली शेयरों का लेवा बेची वगैरह ये सब ही होगा, बट ये एनबीएफसी क्या-क्या काम कर सकता है उसके ऊपर एक जबरदस्त डेफिनेशन है। जैसे कि अगर किसी को भी लोन देना है, एडवांस देना है, शेयर खरीदा बेची वगैरह करना है, या फिर मैं, आ, लीजिंग, हायर परचेज, इंश्योरेंस का बिजनेस करना है, चिट फंड का बिजनेस करना है, तो आपको एनबीएफसी क्रिएट करना पड़ेगा। अब ये बहुत इंटरेस्टिंग डेफिनेशन है। कई लोग क्या सोचते हैं पता है कि हम लोग अपनी ना एक पार्टनरशिप बनाते हैं और इस पार्टनरशिप में हम लोग शेयरों का लेवा बेची करेंगे, शेयर्स का काम करेंगे, ऐसा नहीं कर सकते आप। इंडिया का नियम यही कहता है कि अगर आपको ये काम करना है तो आपके आपको इसके लिए एनबीएफसी क्रिएट करनी होगी। सर छोटे मोटे स्तर पे कर सकते हो, पर बड़े स्तर पे नहीं कर पाओगे। लोगों से पैसा लेके करना है, स्टॉक ब्रोकर बनना है, नहीं कर सकते आप ये सब काम। उसके लिए आपको एनबीएफसी बनाना पड़ेगा अपनी कंपनी को। नंबर टू, इसके अलावा बोलता है कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड नहीं होना चाहिए, इंडस्ट्री एक्टिविटी से रिलेटेड नहीं होना चाहिए, आ, कोई भी और चीज का लेवा बेची अगर हो रहा है सिक्योरिटीज को छोड़ करके तो नहीं होना चाहिए, और सेल परचेज या कंस्ट्रक्शन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी हो रहा है तो उस केस में भी एनबीएफसी बनाने की जरूरत नहीं है। तो बहुत अच्छे से लिखा हुआ है कि कहां जरूरत है एनबीएफसी बनाने की, और यह भी लिखा हुआ है कहां नहीं बनाने की जरूरत है। आइडियली ये डेफिनेशन बहुत सही है, एग्जामिनेशन में थोड़ा बहुत भी इधर उधर का लिख दोगे तो आपका काम हो जाएगा। अब देखो बहुत सारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनबीएफसीज होते हैं, कुछ एएफसी होते हैं, कोई आईसी, कोई एलसी, कोई आईएफसी, कोई अलग अलग नाम है, इनको आप जरूर पढ़ सकते हैं। These are different types of NBFCs. NBFC versus bank में यार सबसे बड़ा जो डिफरेंस है वो यही है कि एनबीएफसी ना किसी से डिमांड डिपॉजिट नहीं ले सकता। आप अपना अकाउंट जाकर के खोल सकते हैं अगर एक बैंक है तो, पर एनबीएफसी में आप अपना अकाउंट नहीं खोल सकते और ना ही वो आपसे पैसे ले सकते हैं। इसके अलावा कल को अगर बैंक में कुछ पैसे वैसे आपके डाले हुए रहते हैं और डूब जाती है बैंक, तो पांच लाख तक के आपके रुपए इंश्योर्ड रहते हैं, पता है ना। वो इंश्योरेंस सिर्फ बैंक्स में लागू होता है, वो एनबीएफसी में लागू नहीं होता है। सो कल को मैंने बजाज फाइनेंस के किसी एफडी में पैसा लगाया और भगवान ना करे बजाज फाइनेंस की कंपनी को कुछ हो जाए, तो मेरे जितने भी कॉर्पोरेट एफडी में पैसे लगाए हुए होंगे वो सब अनइंश्योर्ड है, कुछ नहीं मिलेगा मुझे। बैंक्स में ऐसा नहीं होगा, बैंक्स में अगर एफडी की हुई है तो वहां मिल जाएगा पांच लाख तक ऑब्वियसली। इंश्योरेंस कंपनीज का काम क्या होता है हमें अच्छे से मालूम है, इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्ट करते हैं और फैसिलिटेट करते हैं सेविंग अक्यूमुलेशन भी। अब ये कैसे होता है भाई, पुराने जमाने में एलआईसी बहुत करते थे लोग, आजकल टर्म इंश्योरेंस के चोचले हो गए हैं, लेकिन पहले पापा लोग को देखो साल में चार हजार पांच हजार जो भी इकट्ठा करते थे वो अपने पैसे थोड़े थोड़े करके आपके नाम पे एलआईसी की हुई थी। आज जब वो मैच्योर होगी तो आपको लाख डेढ़ लाख रुपए मिलेंगे। आज मतलब यूजुअली पापा लोग पता नहीं क्यों इतने छोटे छोटे अमाउंट करते थे, आई डोंट रियली अंडरस्टैंड, ठीक है। तो इतने छोटे अमाउंट जो भी है इंश्योरेंस में डाल डाल के फिर वो एक सवा लाख रुपए की एलआईसी मैच्योर होती है after a certain period of time. What do you think this is? This is not protection. Protection नहीं था ये, क्योंकि uh, मेरी एक दो पॉलिसी है जो मैच्योर हो चुकी है, तो I am only thirty one, thirty one पे मैच्योरिटी हो रखी है, तो क्लियरली बोल सकते हैं कि ये एक अक्यूमुलेशन टूल था, आप इसमें पैसे जोड़ रहे थे थोड़े थोड़े करके। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट पे आप इस पे फोकस कर सकते हैं। ये इंश्योरेंस के लेवल पे बोला जा रहा है। वैसे एलआईसी हमारे इंडिया का सबसे बड़ा स्टॉक मार्केट पार्टिसिपेंट है, बहुत सारी कंपनियों के शेयर खरीद रखे हैं और लंबे समय के लिए खरीद रखे हैं। तो एलआईसी ये कर पाता है क्योंकि इनके पास जो पैसा है वो आमतौर पे लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पे लिया हुआ है और लोग जल्दी से जाते नहीं है तो उनके ऊपर उनका क्लेम बनता नहीं है। इसके अलावा आईआरडीए इसको रेगुलेट करता है, आईआरडीए इसका रेगुलेटरी बॉडी है।
परफेक्ट। आगे हम पेंशन प्लान्स की बात करते हैं। पेंशन प्लान में दो तरह के प्लान्स बहुत पॉपुलर हैं, एक होते हैं डीबी प्लान और एक होता है डीसी प्लान, ठीक है। DB plan is a simple plan, in fact DC ज्यादा सिंपल है। डीसी में क्या होता है, जो आपका एम्प्लॉयर है, इस एम्प्लॉयर ने आपको बोल दिया कि हम तुम्हारा पेंशन प्लान में साल का पचास हजार रुपया मान लो डालेंगे, तो बस एम्प्लॉयर की इतनी ड्यूटी है कि वो पचास हजार रुपया आप डाल दो। इसके अलावा जब आप रिटायर होंगे तो आपको कितने का पेंशन मिलेगा, कितना लमसम मिलेगा, कितना मंथली मिलेगा, उसका कोई चिंता इसका नहीं है। एम्प्लॉयर का काम सिर्फ इतना है कि जितना हमने कंट्रीब्यूशन के लिए बोला था उतना हम करेंगे, इसीलिए इसका नाम है डिफाइंड कंट्रीब्यूशन। बट वहीं पे डिफाइंड बेनिफिट प्लान होता है। डिफाइंड बेनिफिट प्लान में एम्प्लॉयर जो होता है ना, वो आपको ये नहीं बोलता है कि हम इतने रुपए डालेंगे, वो बोलता है जब तुम रिटायर होगा तो तुमको हर महीना इतना रुपया पहुंचाएंगे। अब वो पहुंचाने के लिए ये कंपनी को इंश्योर करना पड़ेगा कि कंपनी के पास इतना पैसा आ रहा हो। तो इधर कंपनी के पास में काफी ज्यादा झमेला हो जाता है, उनको ऑब्लिगेशन रिकॉर्ड करना पड़ता है क्योंकि आप कभी ना कभी रिटायर होंगे, उसके बाद आपका पेंशन शुरू होगा, तो कंपनी को इसको रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। इसके अलावा, अ, यहाँ पे कंपनी उसके लिए थोड़े बहुत इन्वेस्टमेंट भी करेंगी। Of DB plan and DC plan जो है, डीबी प्लान ज्यादा कॉम्प्लेक्स प्लान है लेकिन ये ज्यादा यूज है, डीसी प्लान यूएस में ज्यादा पॉपुलर है। इसके अलावा pay as you go pension plan भी इंटरेस्टिंग प्लान है। इसमें ये होता है कि जो करंट एम्प्लॉइज होते हैं वो जो ऑलरेडी पेंशन ले रहे हैं उनके पेंशन के लिए कंट्रीब्यूट करते हैं, और जब उनका वक्त आ जाता है पेंशन पाने का तो उसके नीचे वाले पे करते हैं। तो यहाँ पे basically one generation pays for the other generation, दूसरी जनरेशन रिप्लेस होती है, आपकी जनरेशन आगे बढ़ती है तो आगे की जनरेशन। ये प्लान भी एक प्लान है। इंडिया में आर, अ, इंडिया में कौन-कौन से पेंशन स्कीम्स चलते हैं? ये सरकारी स्कीमें हैं जिसकी जानकारी आपको हो सकती है, आप यहां से पढ़ोगे तो। AIF, alternative investment funds, क्या होता है सर ये यूनिवर्स? वेल, इसके बारे में बातें बहुत कम होती हैं, मैं आपको समझाता हूं ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट्स होते क्या हैं। ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट्स होते हैं anything which is not traditional. वाह क्या भैया डेफिनेशन दिया है, जो ट्रेडिशनल नहीं है वो ऑल्टरनेटिव है। अरे सुनो ना मेरी बात ढंग से सुनो। ट्रेडिशनल इन्वेस्टमेंट्स जो होती थी उसमें आते थे आपकी लॉन्ग पोजीशन इन स्टॉक्स, आपके स्टॉक्स में बनाई हुई लॉन्ग पोजीशन ट्रेडिशनल होती थी। आपका डेट सिक्योरिटी में पार्टिसिपेशन ट्रेडिशनल माना जाता था और कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स में इन्वेस्टमेंट ट्रेडिशनल माना जाता था। इसके अलावा आपने जो भी इन्वेस्टमेंट करी वो सारी इन्वेस्टमेंट ऑल्टरनेटिव में आएगी। लॉन्ग स्टॉक्स की जब मैं बात कर रहा हूं तो इसमें म्यूचुअल फंड्स इंक्लूडेड है, ठीक है, बट इसके अलावा बाकी सब क्या है? ऑल्टरनेटिव। यानी कि अच्छा भैया अगर हम गोल्ड में पैसे डाल रहे हैं यानी कमोडिटीज में पैसे डाल रहे हैं तो क्या वो ऑल्टरनेटिव है? मैं कहूंगा हाँ। अच्छा भैया अगर हम हेज फंड में पैसे डाल रहे हैं तो क्या वो ऑल्टरनेटिव है? मैं बोलूंगा हाँ। भैया अगर हम प्राइवेट इक्विटी में पैसे डाल रहे हैं तो क्या वो ऑल्टरनेटिव है? हाँ। भैया वेंचर कैपिटल? हाँ।
ओके, समझ गए। सो बेसिकली ये आज के डेट में मॉडर्न अलग-अलग इन्वेस्टमेंट व्हीकल्स हैं जहां पे आप अपने पैसे डाल सकते हैं और ये सब ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट यूनिवर्स में कवर होते हैं। इसी के बारे में यहां लिखा हुआ है और इनके नाम भी देखो ऊपर पूरे मेंशन किए हुए हैं, ठीक है। अब यहां होता क्या समझिए, आपके और मेरे रिटेल पार्टिसिपेंट्स के लिए नहीं है। जितने भी ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड्स होते हैं इनको पैसे देते कौन है? इनको पैसे देते हैं बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स जो कि आमतौर पे एच एन आईज होते हैं। ये पैसे जमा होकर के इनके पास करोड़ का फंड बन जाता है। इन करोड़ के फंड पे ये जाकर के अलग-अलग कंपनियों में पैसे लगाते हैं। कोई स्टार्टअप में पैसा लगा दिया, कोई बड़ी कंपनी खरीद ली, कोई कुछ कर लिया, ये सब बड़े काम करते हैं। तो यहां लिखा है कि प्राइवेटली पूल्ड इन्वेस्टमेंट्स होते हैं, सिर्फ सोफिस्टिकेटेड इन्वेस्टर्स के लिए है और स्टार्टअप, रियल एस्टेट या फिर में ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज इंक्लूडिंग लेवरेज यानी लोन ले करके ट्रेडिंग वगैरह करना, ये सब ये काम कर सकते हैं। तीन कैटेगरी में ये लोग रिस्क लेते हैं। इन्वेस्टर एलिजिबिलिटी में क्लियरली लिखा है कि जिसके पास दो करोड़ रुपए नहीं है वो तो आओ ही मत, इधर इन्वेस्टमेंट करने की बात ही मत करो। नंबर टू, कोई बॉडी कॉर्पोरेट है तो उसके पास कम से कम दस करोड़ होने चाहिए, तभी जाकर के वो अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट में इन्वेस्ट कर सकते हैं। एंजल फंड्स कौन होते हैं? एंजल फंड्स वो होते हैं जिनके पास कम से कम दस करोड़ रुपए होते हैं और पच्चीस लाख रुपए से कम किसी भी इन्वेस्टर से लिया ही नहीं जा सकता। ये एक रिक्वायरमेंट और तीन साल के लिए लॉक इन भी होता है यहाँ पे। अब ये सब ना पुराने नियम है मेरे ख्याल से, अब तो आज की डेट पे पीएमएस में ही पचास लाख के नियम हो गए हैं। सो ये पच्चीस लाख आज की डेट पे कितना रिलेवेंट है मुझे वेरीफाई करना होगा, but yes these are there. Hedge funds में जैसे एक करोड़ रुपए कम से कम लगाना पड़ता है, आपके पास एक करोड़ रुपया नहीं है लगाने को तो हेज फंड आपको इन्वाइट भी नहीं करेगा। समझ रहे हो कहाँ के गेम्स हैं। इसके अलावा वेंचर कैपिटल के लिए भी यही लिखा है कि तीन से चार साल का लॉक इन पीरियड होता है। तो वेंचर कैपिटल आमतौर पे स्टार्टअप में इन्वेस्ट करते हैं और जाहिर सी बात है उनको स्टार्टअप में रहना पड़ता है। स्टार्टअप तीन चार साल टिकोगे ही नहीं तो पता कैसे चलेगा कंपनी क्या हुई। वेंचर कैपिटल का मेन काम होता है ऐसे बिजनेस में पैसे लगाना जो कि नया आइडिया है, नई सोच है, कुछ वैसा है। जैसे ईवीज जब आए थे तो उस समय नया कॉन्सेप्ट था इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल, तो उस समय वेंचर कैपिटल ने इनको फंड किया था। अब तो ईवी एक बहुत बड़ा गेम हो चुका है। अब वेंचर कैपिटल का ही एक बड़ा भाई है जिसे हम कहते हैं प्राइवेट इक्विटी, वो अब इन्वेस्ट कर रहा है यहाँ पे। और आने वाले टाइम पे रिटेल भी करेंगे जब इनके आईपीओ वगैरह आ जाएंगे, ठीक है। प्राइवेट इक्विटी फंड यहाँ पे लिखा हुआ है। प्राइवेट इक्विटी फंड का बेसिकली काम क्या होता है, ये प्राइवेट इक्विटी फंड जो होता है इसमें पैसे तो वही इन्वेस्टर्स डालते हैं सोफिस्टिकेटेड, फिर ये जाकर के किसी प्राइवेट कंपनी को खरीद लेते हैं या फिर किसी पब्लिक कंपनी को खरीद लेते हैं और फिर उसको वापस प्राइवेट बना देते हैं। अच्छा ऐसा होता है। एग्जांपल देता हूं, सपोज करो अभी जैसे जोमैटो लिस्ट हो गई है स्टॉक मार्केट पे, ठीक है, जोमैटो अब एक पब्लिक कंपनी बन गई है।
जोमैटो का प्रॉब्लम ये है कि उसमें ना प्रॉफिट अच्छा से नहीं आ रहा, मान लेते हैं। तो ऐसा हो सकता है कि एक प्राइवेट इक्विटी फंड पूरे जोमैटो कंपनी को मैक्सिमम शेयर्स एक्वायर कर ले, मान लो 65% शेयर्स एक्वायर कर लिया मार्केट में, अक्वायर करके इसको डीलिस्ट करवा लिया, डीलिस्ट करवा करके इस कंपनी को री इंजीनियर किया और 10 साल बाद या 5 साल बाद, 5 साल बाद वापस आईपीओ ले आया ऑफ जोमैटो। सर ऐसा काम होता है क्या? हाँ होता है। कौन करता है? बड़े लोग। बड़े लोग मतलब private equity funds. Private equity funds का यही काम है कि भाई ये इन्वेस्ट करते हैं इन इक्विटी और इक्विटी लिंक्ड इंस्ट्रूमेंट्स और प्राइवेट प्राइवेट पार्टनरशिप इंटरेस्ट, एंड इनका ऑब्जेक्टिव यही होता है कि भाई हम लोग अपनी कंपनी जिस तरह की कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं उसी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं। तो अगर इनका ऑब्जेक्टिव ये है कि हम एस्टैब्लिश प्लेयर में जाना चाहते हैं, एस्टैब्लिश प्लेयर में जाएंगे, स्टार्टअप में जाना है स्टार्टअप में जाएंगे। प्राइवेट इक्विटी का ही एक विंग होता है वेंचर कैपिटल, ये याद रखना। So private equity is a broader term, उसी का वो विंग जो कि नई कंपनी, नई आइडिया, नई सोच में इन्वेस्ट करे, वो होता है वेंचर कैपिटल। हेज फंड्स बहुत सिंपल है, हेज फंड्स यार म्यूचुअल फंड के जैसे ही होते हैं। सो जैसा म्यूचुअल फंड वैसा ही हेज फंड। म्यूचुअल फंड का काम क्या है? एक पूल ऑफ फंड्स बनाना, तो इसमें भी काम क्या है? पूल ऑफ फंड्स बनाना। वहां रिटेल इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करते हैं, यहां सोफिस्टिकेटेड इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करते हैं। वहां पे कम से कम रिस्क ली जाती है, रिस्क कम ली जाती है, यहां रिस्क ज्यादा ली जाती है। यहां रेगुलेटेड होता है, यानी म्यूचुअल फंड को रेगुलेट करता है सेबी, यहां पे रेगुलेशन नहीं होती, ठीक है। So hedge fund is basically a बड़ा गेम ऑफ म्यूचुअल फंड, क्योंकि यहाँ पे हम जैसे आम नागरिकों के पैसे इन्वॉल्व नहीं है, तो यहाँ पे सेबी भी बोलता है तुमको जो करना कर, ठीक है, लेसर रेगुलेटेड होता है। So this is lesser regulated. ये लोग शॉर्ट पोजीशन भी बना सकता है, ये लोग लेवरेज भी ले सकता है, ये लोग डेरिवेटिव में भी इन्वेस्ट कर सकता है, यानी जो करना है करो। इसके अलावा इनका इक्विटी रिटर्न और बॉन्ड मार्केट के रिटर्न से आमतौर पे रिस्क जो होता है वो लेसर कोरिलेटेड होता है, और कंसिस्टेंट रिटर्न और कैपिटल प्रिजर्वेशन के लिए इनको जाना गया है इन द पास्ट। ये लोग कोई भी स्ट्रैटेजी लगा सकते हैं, स्ट्रैटेजीज अनेकों हैं, डिटेल में कभी चर्चा करेंगे फाइनल लेवल पे, बट अभी के लिए बस इतना समझो, लेवरेज लेके काम करना है हो जाएगा, डेरिवेटिव्स लेके करना है हो जाएगा, शॉर्ट पोजीशन करना है हो जाएगा, आर्बिट्राज करना है हो जाएगा, जो इच्छा कर सकते हो। हायर रिटर्न जनरेट करने का इनका ऑब्जेक्टिव रहता है और इनकी सबकी अलग-अलग इन्वेस्टमेंट स्टाइल होती है और वो डिपेंड करता है आपके हेज फंड मैनेजर पे। सेबी की रेगुलेशंस, भाई सेबी का मेन काम यही है कि इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्ट करना, सिक्योरिटीज मार्केट को प्रमोट करना और रेगुलेट करना मार्केट्स को, ये तीन बड़े इनके ऑब्जेक्टिव्स हैं। अच्छा, सेबी का कब हुआ इंट्रोडक्शन? 1992 में। सेबी का रोल यही है, देखो, प्राइमरी मार्केट को रिफॉर्म्स लाना, रेगुलेट करना इंटरमीडियरीज को, फेयर ट्रांसपेरेंट स्ट्रक्चर रखना और हेल्दी डेवलपमेंट करना ऑफ द कैपिटल मार्केट्स।
सर कैपिटल मार्केट क्या है? वैसे तो रीडिंग कैटेगरी है, क्योंकि ऐसे हमें ब्रॉडली मालूम है कैपिटल मार्केट वो मार्केट है जहां पे सिक्योरिटीज इशू होती हैं, और सिक्योरिटीज वो चीज होती है जो एक साल से ज्यादा अवधि के लिए, अ, आती है। सो लॉन्ग टर्म जितने भी इन्वेस्टमेंट्स हैं उनको कैपिटल मार्केट में इशू किया जाता है। कैपिटल मार्केट के भी दो हिस्से हैं, एक होता है प्राइमरी मार्केट, एक होता है सेकेंडरी मार्केट। आगे दिख जाएगा आपको। इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स वगैरह सबको मैंने रीडिंग कैटेगरी में डाला है। प्राइमरी मार्केट आपको दिख ही रहा है। प्राइमरी मार्केट वो मार्केट होता है जहां पे इश्यूज को फर्स्ट टाइम इशू किया जाता है। सो जितने भी आईपीओ हैं या फिर एफपीओ हैं उन सबको यहां डाला जाता है। ऑब्वियसली यहां गवर्नमेंट और कॉर्पोरेट दोनों ही अपने आईपीओ और एफपीओ लेकर के आते रहते हैं। इसके अलावा we have secondary market. Secondary market वो है जहां पे कंपनी तो कोई नया इशू नहीं लाती, लेकिन कंसिस्टेंटली बाइंग एंड सेलिंग हो रही है। So it basically provides a market space for buying and selling. Buyers and sellers basically interact here. यहाँ पे स्टॉक एक्सचेंजेस वगैरह ये सब मिलकर के ये काम करते हैं। इंडिया में कौन से स्टॉक एक्सचेंजेस हैं उनकी पूरी लिस्ट दी हुई है यहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा इनका जो मेन काम है वो यही है कि एफिशिएंट फंड एलोकेशन में ये मदद करते हैं, लिक्विडिटी बेटर करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं इन्वेस्टर इंटरेस्ट को, और इंस्टेंट वैल्यूएशन ऑफ सिक्योरिटीज का ये एक अच्छा काम है। आपको आज के दिन किसी भी पॉइंट पे ये पता करना है कि शेयर का क्या दाम है, तो आपको एक्सचेंजेस में जो मूवमेंट हो रही है उस वजह से फेयर वैल्यू का पता चल जाता है। हाँ, एक प्रॉब्लम है, इंडिया का जो मार्केट है, इंडिया अगर टॉप टेन मार्केट्स में है तो आपको बस जानकारी के लिए मैं बता दूं कि टॉप टेन मार्केट्स में इंडिया होते हुए भी इंडिया का रैंक होगा ten number in terms of liquidity. यानी हम लोग के इंडिया में जो नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स हैं, जो ट्रेडिंग का वॉल्यूम है वो बहुत कम है। इस वजह से हमारी जो सिक्योरिटीज हैं उनका भाव बहुत तेजी से ऊपर या नीचे चला जाता है, which is not considered good for a market. एक इंपॉर्टेंट डिस्टिंक्शन है primary market versus secondary market, जरूर से पढ़ के जाएं, एग्जामिनेशन में इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन इस पे आ सकता है। टेबुलर फॉर्मेट में दिया तो आपको कोई चिंता नहीं करनी। इक्विटी सिक्योरिटीज, डेट सिक्योरिटीज, ये सब हमें पता है, ठीक है। एडीआर्स क्या होते हैं भैया? एडीआर्स क्या होते हैं? एक सिंपल सा प्रोसेस है, समझिएगा, एग्जाम्पल के साथ समझा रहा हूं आपको, इजीली कनेक्ट हो जाएगा। मान लो एक इंडियन कंपनी है, इस इंडियन कंपनी को यूएस में कोई प्रोजेक्ट करना है, उसके लिए इसको डॉलर्स की जरूरत है। अब ये कंपनी तो शेयर इशू करती है इंडियन करेंसी में, इन शेयर्स को यूएस के नैस्डैक में क्यों खरीदेगा कोई भला? और लिस्ट भी नहीं हो सकता क्योंकि वहां तो डॉलर से रिलेटेड लिस्टिंग होती है। तो इन शेयर्स को ये इंडियन कंपनी एक बैंक के पास जमा कर देगी। इस बैंक को हम कहेंगे डिपॉजिटरी बैंक।
ये डिपॉजिटरी बैंक का इंडिया और यूएस दोनों में प्रेजेंस होगा, या तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, यानी कि या तो ये दोनों जगह सच में इनके ब्रांचेस हैं या फिर में इनका कोई ना कोई इंडिया में पार्टनर बैंक है। तो इंडियन कंपनी यहाँ पे शेयर्स इशू करेगी, डिपॉजिटरी बैंक को जमा करेगी। ये डिपॉजिटरी बैंक इसके बदले डिपॉजिटरी रिसीट इशू करेगी। ये डिपॉजिटरी रिसीट एक तरह से इनडायरेक्टली इन शेयरों की ओनरशिप ही है, पर ये डिपॉजिटरी रिसीट डॉलर्स में डिनोमिनेटेड होंगी। जाहिर सी बात है डॉलर्स में डिनोमिनेटेड होंगी तो ये नेस्डैक में लिस्ट हो जाएंगी, नेस्डैक में लिस्ट होंगी तो यूएस के जो इन्वेस्टर्स है वो इसमें पैसा जमा करेंगे और पैसा जमा करेंगे तो इस कंपनी के पास डॉलर्स पहुंच जाएंगे। इस पूरे प्रोसेस को हम कहते हैं एडीआर, क्योंकि ये अमेरिका में इशू हो रहा है इसलिए इसको हम कहते हैं अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसीट। प्रोसेस बहुत सिंपल है, इंडियन कंपनी ने अपने शेयर इशू किए, एक डिपॉजिटरी बैंक के पास जमा किए, डिपॉजिटरी बैंक ने डिपॉजिटरी रिसीट इशू किए और ये डिपॉजिटरी रिसीट यूएस डॉलर्स में इशूड होते हैं यानी डिनोमिनेटेड होते हैं और यूएस के इन्वेस्टर्स इसमें इन्वेस्ट करते हैं। ठीक है, यहाँ ये सारी बातें लिखी है। 1927 में ये कॉन्सेप्ट आया, डिनोमिनेटेड यूएस डॉलर्स में होता है, यूएस की डिपॉजिटरी बैंक इसको इशू करती है, नॉन यूएस कंपनी जो होती है वो डिपॉजिट करती है इस बैंक के पास में कुछ शेयर्स और उनको एडीआर इशू करने की राइट देती है, और ये एडीआर डिपॉजिटेड शेयर्स पे एक रिप्रेजेंटेशन, ओनरशिप रिप्रेजेंटेशन पेश करते हैं। इंडिया की जितनी भी आईटी बेस्ड कंपनीज हैं वो सारी यहाँ पे फॉल करती हैं क्योंकि इनको एक ग्लोबल प्रेजेंस चाहिए थी और इस तरह से ये यूएस के नैस्डैक पे खुद को लिस्ट करा सकते हैं, तो एक तरह से इनको एक प्रेजेंस मिलती है। तो इन सारी कंपनियों ने मोटा मोटी ये काम कर रखा है। अच्छा, इंडिया का ना एक आईटी और एक फार्मा, ये दो लार्जली यूएस पे बेस्ड बिजनेस है, पता है ना आपको। इंडिया की जितनी कंपनियां यूएस में काम करती है, आईटी कंपनियां, और फार्मा भी यूएस में काम करती है, तो इनको प्रेजेंस की जरूरत पड़ती है, इसलिए आप सारे एग्जांपल्स जो देख रहे हैं वो सारे आईटी रिलेटेड बिजनेसेस हैं। यूएस में दो बड़े वो हैं स्टॉक एक्सचेंजेस हैं, जिसमें एनवाईएसई है यानी कि न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज है और नैस्डैक है। और जाहिर सी बात है एडीआर एक बार इशू होते हैं तो इसमें इंस्टीट्यूशनल और रिटेल इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये तो टिपिकल है, इंडिया में भी कोई आईपीओ भी आता है तो उसमें भी तो इंस्टीट्यूशनल और रिटेल दोनों पार्टिसिपेशन होता है, सेम वैसा होता है। अब यही काम एडीआर का अगर आप अमेरिका छोड़ करके और कहीं करें तो उसे आप जीडीआर का नाम देते हैं, यानी ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसीट। डेरिवेटिव्स क्या होते हैं ये आपको पता होना चाहिए, आगे जाकर के ये टॉपिक ही बन जाएगा आपका एग्जाम में, एसएफएम में। सो डेरिवेटिव्स बेसिकली ऐसे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जो अपनी वैल्यू डिराइव करते हैं फ्रॉम सम अंडरलाइंग इंस्ट्रूमेंट। अब इसका अच्छा एग्जांपल यही हो सकता है कि अगर मान लो रिलायंस इंडस्ट्रीज है उसका शेयर मैं अफोर्ड नहीं कर सकता, तो मैंने क्या किया, मैंने एक ऐसे इंस्ट्रूमेंट को खरीद लिया जो कि रिलायंस की तेजी में खुद तेज हो जाएगा और रिलायंस की मंदी में खुद मंदा हो जाएगा। इस इंस्ट्रूमेंट को मैं खरीद सकता हूं at a very margin, very less margin. Reliance का शेयर खरीदने जाऊं तो पूरा पैसा देना पड़े, पर इसी में थोड़े मार्जिन से मेरा काम हो रहा है। इस तरह के इंस्ट्रूमेंट को हम कहते हैं डेरिवेटिव्स। डेरिवेटिव्स टोटल चार तरह के होते हैं, forward, future, options and swaps. Swaps, warrants भी इसमें जोड़ा गया है और swaption is basically a combination of swap and option. तो बोल सकते हैं चार बड़े टाइप होते हैं, जिसमें से दो बड़े टाइप जो होते हैं फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस, वो एक अलग से रेगुलेटेड स्टॉक एक्सचेंज पे भी या एक्सचेंज पे भी एक, अ, बोल सकते हैं रेगुलेटेड स्पेस भी है। तो ये है अपने डेरिवेटिव्स को लेकर के जानकारी। डेरिवेटिव्स फाइनेंशियल भी हो सकते हैं और कमोडिटी पे भी बन सकते हैं, और हेजर हो, स्पेकुलेटर हो या आर्बिट्राजर हो, सब लोग इसका मजा ले सकते हैं। नेक्स्ट आता है एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग। बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अगर आपको डेट रेज करना है फॉरेन सोर्सेज से तो उसे हम कहते हैं एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग। क्लियर? आमतौर पे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के लिए हम ये फंडिंग लेते हैं। Then we have foreign currency convertible bonds. नाम से ही समझ में आ रहा है फॉरेन करेंसी में बॉन्ड इशू होगा, लेकिन it will be later on converted into equity shares. So issued by Indian company, subscribed by non residents, converted to ordinary shares either in full और in part. Then we have compulsory convertible debentures. नाम से समझ में आ रहा है, जबरदस्ती करेंगे, बाद में आपका रिडेम्पशन के टाइम पे शेयर्स में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। और वहीं पे एक ऑप्शनल भी आएगा। ऑप्शनल में होगा कि कन्वर्जन तो होगा but at the option of the investor. तो इन्वेस्टर को अगर चाहिए तो वो शेयर में कन्वर्ट होगा, नहीं तो वो रिडेम्पशन होगा। डीप डिस्काउंट बॉन्ड्स क्या होते हैं? ये बॉन्ड्स वो बॉन्ड्स होते हैं जिनको इशू किया जाता है डिस्काउंट पे, रिडीम किया जाता है पार पे, और बीच में इनमें कोई भी कूपन इन्वॉल्वमेंट नहीं होता। इन्हें हम डीप डिस्काउंट बॉन्ड या फिर जीरो कूपन बॉन्ड भी कहते हैं, ठीक है। यहां लिखा है zero interest bonds, significant discount पे इशू होते हैं, 25 से 30 साल की अवधि के लिए ये इशू हो सकते हैं। यूरो बॉन्ड्स क्या होते हैं? यूरो बॉन्ड्स होते हैं any bond which is issued other than your home currency और the market in which it is issued, ठीक है। सो बेसिकली अगर एक इंडियन कंपनी है जिसने यूएस में जापानीज येन में अगर बॉन्ड इशू किए हैं तो उसे हम कहेंगे यूरो बॉन्ड। वैसे उसका नाम हो जाता है यूरो येन बॉन्ड, जिस करेंसी में वो इशू होता है उसका नाम उसके साथ जुड़ जाता है। अगर यही इंडियन कंपनी सिंगापुर में जाकर के यूएस डॉलर्स में बॉन्ड इशू करे तो उसे हम यूरो डॉलर बॉन्ड कहेंगे। मसाला बॉन्ड, मसाला बॉन्ड बेसिकली ये है कि यहाँ पे रूपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड है लेकिन इंडिया के बाहर इशू हो रहा है। तो यहाँ पे क्या होगा, एक इंडियन कंपनी होगी जो कि रूपी में अपने बॉन्ड इन्वेस्टमेंट कर रही है लेकिन दुबई में कर रही है, ठीक है। तो इंडिया छोड़ करके ये इन्वेस्टमेंट हो रही है, आउटसाइड इंडिया हो रहा है लेकिन डिनोमिनेटेड इंडिया में ही है, तो इसको एक इंडियन नाम देना था इसलिए इसको नाम दे दिया गया मसाला बॉन्ड्स, ठीक है।
यहाँ पे एक छोटी सी जानकारी, अब ये अधिकतर लोग पकड़ ही नहीं पाएंगे कि ये क्या होता है। यहाँ बोला है कि यहाँ वही इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट कर सकते हैं जिनके स्टॉक मार्केट रेगुलेटर्स आयोस्को के मेंबर्स हैं। अब आप कहेंगे ये क्या है, तो भाई ये आयोस्को आयोस्को मेरे को इसलिए पता है क्योंकि मैं इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव में सीएफए भी पढ़ाता हूँ, अदरवाइज ये समझना ही बहुत, मतलब आमतौर पे बच्चे इसको स्किप करके चले जाएंगे। ये क्या होता है, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। जैसे हमारे इंडिया में जो हमारा रेगुलेटर है वो है सेबी, यूएस में रेगुलेटर है एसईसी, और अलग-अलग देशों में अलग-अलग रेगुलेटर्स हैं स्टॉक मार्केट के या फाइनेंशियल मार्केट के। ये सारे रेगुलेटर्स मिल करके एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर हैं जिसको हम कहते हैं आयोस्को। फुल फॉर्म ये रहा, international organisation of securities commission. इस आयोस्को के मेंबर कंट्री शायद 190 मेंबर कंट्रीज हैं। तो जो जो कंट्रीज आयोस्को के मेंबर कंट्रीज हैं उन्हीं में आप अपने मसाला बॉन्ड्स इशू कर सकते हैं, ये है शर्त। समझ में आई बात? बस ये है एक छोटा सा कॉन्सेप्ट। रोलिंग सेटलमेंट भाई बहुत सिंपल है, मैंने कोई शेयर बेचा, आपने वो शेयर खरीदा, तो दोनों के अकाउंटिंग होने में थोड़ा समय लगता है। ऐसा नहीं होता कि मेरे शेयर बेचने के साथ साथ मेरे पोर्टफोलियो से निकल जाएगा, नहीं होता है। और आपके भी खरीदने के साथ साथ आपके पोर्टफोलियो में रिफ्लेक्ट करेगा, नहीं होता है, थोड़ा समय लगता है। पहले इंडिया में ये समय पांच-पांच दिन तक लगता था, आपने ट्रांजैक्शन जिस दिन किया उसके बाद 5 दिन लग जाते थे। अभी चलता है टी प्लस टू, और टी प्लस वन की भी काफी चर्चा होने लगी है आजकल। तो टी प्लस वन को लेकर के चर्चाएं जो है वो ये है कि अगर आपने आज खरीदा तो कल आपके पोर्टफोलियो में नजर आ जाएगा। क्लियरिंग हाउस का मेन काम क्या होता है? Clearing house is counter party to both buyers and sellers. आमतौर पे क्लियरिंग हाउस का मेन काम होता है क्रेडिट रिस्क को मार्केट में से गायब करना। अब ये कैसे होता है? बहुत सिंपल है। मान लो हमने एक डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट में इन्वेस्ट किया, डेरिवेटिव में एक बायर और एक सेलर होता है, ठीक है। जो बायर होता है उसका भी रिस्क होता है और जो सेलर होता है उसके भी माथे पे रिस्क होता है। इन दोनों को बोला जाता है कि आप लोग ना मार्जिन जमा करो, दोनों को बोला जाता है मार्जिन जमा करो। ये मार्जिन जमा होता है with the clearing house. Clearing house ये इंश्योर करता है दोनों का मार्जिन इसलिए हो क्योंकि कल को कोई भी हारा कोई जीता तो ऐसा नहीं है भाग पाएगा, हम उसके मार्जिन में से पैसे काट लेंगे, अगर मार्जिन का पैसा कम पड़ेगा तो और मांग लेंगे। ये सारा काम जो स्ट्रक्चर किया वो है क्लियरिंग हाउसेस ने। क्लियरिंग हाउसेस ये इंश्योर करते हैं कि जितने भी बायर्स और सेलर्स हैं वो प्रॉपर मार्जिन देख करके ही मार्केट में पार्टिसिपेट करें, कल को वो हार गए तो उनके मार्जिन से पैसे काट लिया जाए। यही चीज यहां लिखा है कि इनका मेन काम यही है, क्लियरिंग अच्छे से करना, सेटल करना ट्रेड्स को, मैनेज करना रिस्क को। ये डेली गेन और लॉस की अकाउंटिंग करते हैं और पेमेंट डिलीवरी वगैरह ये सब करते हैं, मॉनिटर करते हैं स्पेकुलेशन, स्पेकुलेटिंग मार्जिन को, मार्जिन कम हुआ तो मार्जिन मांगते हैं, और क्रेडिट रिस्क यहाँ पे मिनिमाइज कर देते हैं क्योंकि ये मार्जिन के साथ काम करते हैं।
डीमैट और रीमैट का कॉन्सेप्ट है, बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। पहले के जमाने में फिजिकल शेयर्स होते थे, उनको आज डीमैटरियलाइज किया गया है। तो इस काम को करने को हम कहते हैं डीमटेरियलाइजेशन। इस काम को करने के लिए डिपॉजिटरी इन्वॉल्व है, ठीक है ना। डिपॉजिटरी इंडिया में दो हैं, एक है एनएसडीएल, एक है सीडीएसएल, ठीक है। तो इन दोनों का काम है शेयरों को डीमैट में डालना। और ऑब्वियसली हम डायरेक्टली इनके थ्रू काम नहीं करते। मेरा अकाउंट जीरोधा में अगर है तो जीरोधा विल एंश्योर कि, uh, Zerodha will act as a depository participant, और ये एनएसडीएल या सीडीएसएल जहां पे भी ये लिस्टेड है वहां पे ये मिलकर के काम करेगा, उनके साथ मिलकर। So there is a depository, there is a depository participant, दोनों मिलकर के इंटरेक्ट करते हैं एंड फिजिकल शेयर्स को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट उन्हीं शेयरों का बेसिकली एक एजेंट बन के रहता है। सो, आपके पास जब जीरोधा आप खोलोगे या जो भी आपका ऐप है उसको खोलोगे तो उसमें दिखाता है आपके पास इस कंपनी के इतने शेयर्स हैं, तो वो शेयर दरअसल जीरोधा के पास में नहीं है, वो डिपॉजिटरी के पास में जमा है, ठीक है। वो सिर्फ आपको शो कर रहा है कि हाँ आपके पास है। एग्जाम्पल लिखे हुए हैं यहाँ पे, ठीक है। एंड भूलिएगा मत, मैं बार बार कहूंगा, शायद अब बहुत देर बाद कह रहा हूं, एक घंटे बाद वापस कह रहा हूं कि इन नोट्स को प्रॉपर आप डाउनलोड कर सकते हैं और सारा मार्क्ड है पहले से, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से डाउनलोड करना। रीमैट का कॉन्सेप्ट उल्टा है यार, यहाँ पे एक डीमैट किया हुआ जो शेयर है उसको वापस फिजिकल किया जा रहा है। ऐसा कौन करना चाहेगा भला पता नहीं, लेकिन हाँ ये भी एक ऑप्शन है। बहुत सारी चीजें हैं जिसमें मैंने आरसी लिखा हुआ है तो उनको आरसी ही कीजिएगा, यानी पढ़िएगा ही। बुक बिल्डिंग प्रोसेस इंपॉर्टेंट है, हालांकि बहुत छोटा सा मैंने लिखा है, ठीक है, तो बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, बट आप इस पे अपना आइडिया बना सकते हैं और स्टेप्स तो खैर आगे हैं ही। सो बुक बिल्डिंग क्या होता है, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। एक कंपनी आईपीओ लेकर के आती है, बहुत लोग उसमें इंटरेस्टेड हैं, तो वो लोग अपनी बिड्स डालते हैं। इसमें बिड्स को देखते हुए कंपनी अपने आईपीओ का प्राइस फाइनल करती है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, कंपनी जब आईपीओ लेकर के आती है तो एक रेंज ऑफ प्राइस के लिए लेकर के आती है। कैसे काम होता है आपको समझा देता हूं। एक रेंज ऑफ प्राइस के लिए आता है, मान लो रेंज है 150 से 155, तो जितने भी बिडर्स होते हैं, यानी जो भी आईपीओ में पैसे लगाते हैं, वो लोग इस रेंज में कहीं पे भी अपना प्राइस सेट कर सकते हैं। आमतौर पे लोग एक ऑप्शन होता है कट ऑफ प्राइस, उसको टिक कर देते हैं, और कट ऑफ प्राइस आमतौर पे रेंज का ऊपरला हिस्सा ही होता है, ऊपरला मारवाड़ी निकल गई, ऊपर वाला हिस्सा होता है। सो आमतौर पे जब भी एक रेंज आती है उस रेंज का जो ऊपर वाला हिस्सा होता है वो कट ऑफ प्राइस एक्सेप्ट हो जाता है, क्योंकि ज्यादातर बिडर्स इसी पे बिड करते हैं। तो उन्हीं लोगों में से कुछ लोगों को प्रोरेटा अलॉटमेंट पे पैसे के बदले शेयर मिल जाते हैं। इस पूरे प्रोसेस को हम कहते हैं बुक बिल्डिंग। ऑब्जेक्टिव है प्राइस डिस्कवरी करना obviously, number two efficient management करना मेगा इश्यूज का, मेगा इश्यूज को किस तरह किसको अलॉटमेंट दी जाएगी ये बुक बिल्डिंग डिसाइड करता है, और सिक्योरिटीज को पब्लिक और इंस्टीट्यूशनल बिडर्स के बीच में बांटना, ये इस प्रोसेस का काम है। काफी सारे स्टेप्स भी हैं जिसको आप ओवरव्यू कर सकते हैं।
देखो ग्रीन शू ऑप्शन है। ग्रीन शू ऑप्शन में क्या होता है, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, हालांकि बहुत बड़ा राइटअप है, कॉन्सेप्ट समझा देता हूं। कॉन्सेप्ट ये है कि अगर एक आईपीओ आया, उस आईपीओ में शेयर इशू होने और डिमांड बहुत ज्यादा हो गई, मान लो डिमांड हो गई थर्टी एक्स, तीस गुना डिमांड हो गई, तो कुछ एडिशनल शेयर्स इशू किए जा सकते हैं थोड़े टाइम के लिए। उन एडिशनल शेयर्स का मेन ऑब्जेक्टिव यही होता है कि सप्लाई बढ़ा दें, और सप्लाई जब बढ़ेगी तो डिमांड और सप्लाई थोड़ा तो मिसमैच कम होगा। इस ऑप्शन को ही हम कहते हैं ग्रीन शू ऑप्शन। ठीक है, यहां लिखा है post listing price of public securities in public issue through allotment of excess share को स्टेबलाइज करने का जो कॉन्सेप्ट है उसे हम कहते हैं ग्रीन शू ऑप्शन। आगे रीडिंग कैटेगरी आप खूब सारा पढ़ सकते हो। Private placement, preferential allotment, reading category मैंने डाला है। ऑफर्स फॉर सेल बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जब भी प्रमोटर्स अपने शेयर्स को बेचें और नॉन प्रमोटर्स से कोई भी उन शेयर्स को खरीदे तो इस काम को ऑफर फॉर सेल के थ्रू किया जाता है। क्लियर? बीएसई एनएसई को इंटीमेट किया जाता है कि एक ओएफएस आ रहा है, इसमें इंडिविजुअल, कंपनी, क्यूआईबी, एफआईआई कोई भी इन्वेस्ट कर सकता है, लेकिन वो नॉन प्रमोटर ग्रुप का होना चाहिए। इनसाइडर ट्रेडिंग हमें आइडिया है क्या होता है, ठीक है। इसके अलावा क्रेडिट ट्रेडिंग भी हमें आइडिया क्या होता है। क्रेडिट ट्रेडिंग में तीन बड़े नाम याद रखना है इंडिया में, केयर, इक्रा एंड रेयर। केयर, केयर के दो बार नाम कैसे आ गए? क्रिसिल था पहला, क्रिसिल, इक्रा एंड केयर। और भी है, मैंने तीन बड़े नाम लिखे। Next up is money market. Money market वो मार्केट है जहां पे शॉर्ट टर्म मॉनेटरी इश्यूज लाए जाते हैं, शॉर्ट टर्म मॉनेटरी इंस्ट्रूमेंट्स को इशू किया जाते हैं। कुछ सिक्योरिटीज है जिनके नाम आपको पता होने चाहिए, call money, treasury bills, commercial papers. इन नाम को तो याद रखना यार, ये तीन नाम जरूर याद रखना, call money, treasury bills and commercial paper. ये सारे मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स हैं, यानी ये एक साल से कम अवधि के लिए इशू होते हैं। कॉल मनी और नोटिस मनी क्या समझाया गया है, बेसिकली शॉर्ट टर्म बोरोइंग होती है, ठीक है। ये शॉर्ट टर्म बोरोइंग आमतौर पे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, आरबीआई और कमर्शियल बैंक्स के बीच में होती है, हम रिटेल का इसमें कोई लेना देना नहीं है। चौदह दिन से अगर कम दिन के लिए लेंडिंग हो रही है तो उसे हम कहते हैं नोटिस मनी, चौदह दिन से ज्यादा होती है तो उसे हम कहते हैं कॉल मनी, एक साल से ज्यादा तो हो ही नहीं सकता, ये बात ध्यान रखना। आगे आते हैं ट्रेजरी बिल्स, ये गवर्नमेंट बिल्स हैं जिनको बेसिकली आरबीआई इशू करती है in behalf of the government, इनको भी एक साल से कम अवधि के लिए ही इशू किया जाता है। बहुत ज्यादा लिक्विड होते हैं क्योंकि सब लोगों को इसमें इन्वेस्ट करना होता है। इनमें 91 डे, 182 डे और मैक्सिमम 364 डे का कॉन्सेप्ट होता है। मैंने आपको पहले ही कहा एक साल से कम अवधि के होते हैं। कमर्शियल बिल्स होते हैं जहां पे जितने भी क्रेडिट वर्दी कॉर्पोरेट्स हैं, याद रखना आमतौर पे एरे गहरे कॉर्पोरेट्स नहीं, क्रेडिट वर्दी, वो सारे अनसिक्योर्ड प्रोमिसरी नोट इशू करते हैं, उसी को हम कहते हैं कमर्शियल, सॉरी कमर्शियल पेपर का मैं बताने लग गया, ये कमर्शियल बिल आया, सॉरी वेट करना पड़ेगा। कमर्शियल बिल क्या होता है? ये भी शॉर्ट टर्म नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, सेल्फ लिक्विडेटिंग इंस्ट्रूमेंट है, मनी, मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट है और वर्किंग कैपिटल नीड्स के लिए इशू होता है। इसके लिए ये सब नियम नहीं है, पर जब कमर्शियल पेपर में आए तो ये सारे नियम लागू हो जाते हैं। अब यहाँ पे आपको जो कॉर्पोरेट है वो क्रेडिट वर्दी होना चाहिए, यानी उसकी क्रेडिट रेटिंग अच्छी होनी चाहिए। नंबर टू, ये अनसिक्योर्ड इंस्ट्रूमेंट होता है, यानी आपको इसके बैकिंग में कोई कोलैटरल देने की जरूरत नहीं है। नंबर थ्री, एक प्रोमिसरी नोट भी होता है, इसे हम कहते हैं कमर्शियल पेपर। क्रेडिट वर्दी कंपनी, ये सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई है। इनमें डॉक्यूमेंटेशन का काम कम है, ये बैंक रेट से सस्ते रेट पे आपको ये इशू हो जाता है, तो इसमें बेसिकली बैंक को ये सस्ते लोन पे मिल जाता है। सात दिन से लेकर के मैक्सिमम एक साल तक की इशू के लिए ये आ सकता है, हर कोई कंपनी नहीं कर सकती है, याद रखना। सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स, आमतौर पे बैंक और financial institutions certificate of deposits को मनी मार्केट में इशू करते हैं और जिस डिपॉजिट, जिस इंस्ट्रूमेंट के थ्रू करते हैं उसे हम कहते हैं सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट। अगेन इसमें रिटेल पार्टिसिपेंट इन्वेस्ट नहीं करते, बड़ी-बड़ी कंपनियां इन्वेस्ट करती हैं। सात साल से लेकर तीन साल तक का ये हो सकता है, लेकिन तीन साल होने पे ये फिर मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट नहीं रहेगा। एक साल के नीचे ये मनी मार्केट है, तीन साल का हो जाएगा तो ये कैपिटल मार्केट में चला जाएगा। रेपो, रिवर्स रेपो हम पढ़ करके आए हैं यार, वापस पढ़ने की जरूरत नहीं है। प्रोमिसरी नोट क्या होता है? प्रोमिसरी नोट वैसे हमने बिल्स ऑफ एक्सचेंज में पढ़ा हुआ है। It is a written unconditional promise signed by the maker, payable on demand और at a future date, and जाहिर सी बात है इसको डिस्काउंटिंग वगैरह की जा सकती है। बस यहां तक का जो मेन एरिया था, जो बहुत मेहनत वाला टॉपिक था ना, वो सब कवर यहाँ पे हो चुका है। ठीक है, we have done, we have done how much, we have done two chapters till here. उसी को करने में मेन टाइम लगा है एंड बोल सकता हूं लगभग फिफ्टी परसेंट तो हमारा थ्योरी नोट भी कंप्लीट हो चुका है। अब यहां से जो बाकी सारे नोट्स हैं उनमें समय कम लगने वाला है, सो ऑब्वियसली उसको हम लोग आ, करेंगे, अभी जस्ट शुरू करेंगे। बट इस बीच में मैं चाहता हूं आप भी एक ब्रेक ले लें और मैं भी एक छोटे से कट के बाद में वापस मिलूंगा आपसे, जिसमें हम लोग इसको डिस्कस कर रहे होंगे। तो बस एक छोटा सा कट ही लगेगा, ये वीडियो कंटिन्यू हो रहा है, but you can take a break here. हाँ जी, एक छोटा से कंफर्टिंग ब्रेक के बाद में मैं वापस शुरू कर रहा हूँ और एक छोटे से कट के बाद आपको ये वीडियो दिख रहा होगा। आई होप जो रिक्वायर्ड ब्रेक था वो आपने लिया होगा and now we are continuing further. तो भाई अब यहाँ से जो चैप्टर्स हैं वो रिलेटिवली लेसर इंपॉर्टेंट है थ्योरी के लिहाज से, बट कुछ एक चीज़ें जो आपको पता होनी चाहिए, जैसे फाइनेंशियल एनालिसिस में लाइन से मैंने जो बुक में सारी चीज़ों को समराइज किया आपके लिए, टेबल में आप सारी चीज़ें देख पा रहे हैं, बट मेरे हिसाब से ट्रेडिशनल वर्सेस मॉडर्न अप्रोच का जो डिफरेंस आएगा फाइनेंशियल एनालिसिस का, वो आप तैयार करके जरूर जाना। चांसेस वैसे इसके भी कमी है फ्रैंकली, बट ये एकदम सरप्राइजिंग क्वेश्चन हो सकता है एग्जाम में। ज्यादातर लोगों को पता नहीं कि बुक में ऐसा एक सवाल है जहां पे ट्रेडिशनल और मॉडर्न अप्रोच को कंपेयर किया जा रहा है इन फाइनेंशियल एनालिसिस, तो वो तैयार करना जरूरी है।
इसके अलावा कंपैरेटिव फाइनेंशियल एनालिसिस क्या होती है? बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाते हो और उसको कंपेरेबल बनाते हो। कंपेरेबल बनाने के लिए कई सारे काम किए जाते हैं, जिसमें से पहला काम है common size. Common size is a process wherein आप अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में से एब्सोल्यूट नंबर का जो बायसनेस है वो इंक्लूड नहीं करते हो, एक्सक्लूड कर देते हो। अब ये कैसे पॉसिबल है? सिंपल है। अगर मान लो एक कंपनी है, या ऐसे लिखूं मैं, रेवेन्यू है कंपनी ए और कंपनी बी का, कंपनी ए का रेवेन्यू है 100 करोड़, कंपनी बी का है 1000 करोड़। फिर अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी ए का प्रॉफिट है 20 करोड़ और कंपनी बी का प्रॉफिट है 50 करोड़। इन दोनों में अगर आप सिर्फ नंबर वाइज जाएं तो रेवेन्यू भी ज्यादा किसका है? कंपनी बी का, और प्रॉफिट भी किसका ज्यादा है? कंपनी बी का। तो यहाँ पे clearly company B company A से बेटर कंपनी नजर आती है। बट अगर आप इन्हीं सारे नंबर्स को कॉमन साइज इनकम स्टेटमेंट में प्रेजेंट करें या कॉमन साइज इनकम स्टेटमेंट बनाएं तो फिर आप इनको परसेंटेज में कन्वर्ट कर देते हैं। जैसे कि ये प्रॉफिट 20 करोड़ 100 करोड़ के रेवेन्यू में, तो ये 20% शो होगा और ये बेचारा सिर्फ 5%। तो 20 और 5 में क्या मजाल, कौन जीत सकता है? 20 जीतेगा। सो यहाँ पे basically A is a better company और ये पता लगाने के लिए कॉमन साइज इनकम स्टेटमेंट्स बनाए गए हैं। यहाँ पे यही लिखा है कि इंटरफर्म कंपैरिजन करना है तो कॉमन साइज इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट बनाने का। मिसलेनियस लेक्चर में मैंने ये कवर किया हुआ है फॉर एनरोल्ड स्टूडेंट्स, और जो एनरोल्ड नहीं भी है उनको ये आइडिया तो होगा कि ये चीजें क्या है। ऐसे ही ट्रेंड एनालिसिस भी होता है। हिस्टोरिकल, एक्चुअली हिस्टोरिकल नहीं, हॉरिजॉन्टल जब हम स्टेटमेंट्स बनाते हैं ना, हॉरिजॉन्टल कॉमन साइज, तो उस समय ट्रेंड एनालिसिस करना पॉसिबल होता है। कैसे होता है? अगेन ये मिसलेनियस लेक्चर में मैंने कवर किया हुआ है, तो आपने ये देखा होगा, प्रैक्टिकल एक हल्का सा एक्सप्लेन किया हुआ है। रेशियो, उसके ऑब्जेक्टिव, लिमिटेशंस देखो, सब कुछ पढ़ सकते हैं आप। नेक्स्ट आता है अपना ये ऑल्टमैन जेड स्कोर। ये एक छोटा सा टॉपिक है, इस टॉपिक पे एक दो प्रैक्टिकल भी बन सकते हैं, ठीक है ना। बुक में भी एक प्रैक्टिकल दिया हुआ है जितनी मेरी जानकारी है उसमें। अब इसमें क्या आपको सिर्फ ये इक्वेशन याद रखनी है। ये इक्वेशन में ये जो इनके कोएफिशिएंट्स हैं वो कांस्टेंट है, इसके अलावा बाकी सारे वेरिएबल्स के नाम याद रखने हैं। Z की जो वैल्यू आएगी वो Z की वैल्यू अगर 2.6 से ज्यादा है तो सेफ जोन माना जाएगा, 2.6 से लेकर 1.1 के बीच में तो ग्रे जोन, और 1.1 के नीचे चला जाए तो फाइनेंशियल डिस्ट्रेस का एक कंडीशन बन सकता है, ठीक है। तो ये बेसिकली आपकी कंपनी में कितना फाइनेंशियल डिस्ट्रेस है ये अकाउंटिंग रेशियोज की मदद से पता लगाने का तरीका है। यह है Altman Z score, and obviously इस पे एक प्रैक्टिकल आ सकता है, तो इसको प्रैक्टिकल लहजे से तैयार कीजिए। थ्योरी आया तो ये सब लिखने से आपका काम हो जाएगा। ऐसे ही एक और है बेनिश एम स्कोर, ये सिर्फ थ्योरी के लिए रेलिवेंट है। बेनिश एम स्कोर का बेसिकली मतलब यही है कि ये 8 वेरिएबल्स को यूज करता है और उसे पता लगाता है कि कंपनी क्या अपने अर्निंग्स को मैनिपुलेट कर रही है क्या, यानी कि कंपनी क्या अपनी बुक्स में बदमाशी, नॉटिनेस कर रही है। तो ये चीज का अंदाजा लगता है। ये आठों वेरिएबल क्या है, नाम यहाँ पे लिखे हुए हैं, आई एम नॉट श्योर कि कैसे आप याद रखोगे इसको, लेकिन ये 8, अ, वेरिएबल जरूर है। हाई स्कोर आने का मतलब है मैनिपुलेशन हो रहा है, लेस स्कोर आने का मतलब मैनिपुलेशन नहीं हो रहा है।
इसके लिए एब्सोल्यूट फिगर भी है 1.78 माइनस का। सो 1.78 माइनस तक जब तक ये फिगर आ रहा है तब तक ठीक है। 1.78 से अगर ज्यादा आ जाए, यानी माइनस 1.5 भी आ गया for example, so that will be a higher likelihood of earnings manipulation. ये आपके लिए बेनिश एम स्कोर। फिर आता है पित्रोस्की। तो पित्रोस्की जो स्कोर है उसमें भी यही काम है कि आप कंपनी के फाइनेंशियल स्ट्रेंथ का पता लगाया जा रहा है आपको। और इसमें क्या होता है, इसमें टोटल ना पैरामीटर्स होते हैं कई सारे जिनकी रैंकिंग 0 टू 9 होती है और इन सारे पैरामीटर्स में हर एक की रैंकिंग की जाती है, ठीक है ना। सो यहाँ पे काफी सारे फाइनेंशियल पैरामीटर्स का यहाँ पे 0 टू 9 पे रैंक किया जाएगा। जाहिर सी बात है higher rank denotes better company and lower rank या lower score denotes a weaker company. इसमें लास्ट में इन सारे स्कोर्स को एग्रीगेट भी कर दिया जाता है। आगे जाके फंड फ्लो और कैश फ्लो हम वैसे जानते हैं इनको प्रैक्टिकली, इनके ऊपर में भी ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट है एक, अ, डिस्टिंक्शन, टैबुलर डिस्टिंक्शन दिया हुआ है तो इसको पढ़ करके जाना चाहिए, हमेशा जाना चाहिए। Sources of finance and cost of capital की अगर हम बात करें तो अगेन यहाँ पे बहुत सारा ऐसा एरिया है जिसको आप प्रैक्टिकल में जितना पढ़े हैं वो आपके ज्यादा काम आएगा, थ्योरी अलग से नहीं पढ़नी पड़ेगी। जैसे इक्विटी शेयर कैपिटल क्या होता है हमें ज्यादा मालूम है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल हमें जो मालूम है उससे हमारा काम हो जाएगा। इसी तरह काफी सारे रीडिंग कैटेगरी मैंने बनाया है। टर्म लोन्स जिनको नहीं पता, भाई एक लंबे समय के लिए लोन लिया तो वो टर्म लोन हो जाता है। आमतौर पे 6 से 10 साल के जो लोन्स होते हैं उनको हम टर्म लोन्स कहते हैं। डिबेंचर और बॉन्ड बहुत सिंपल है। डिबेंचर होते हैं आमतौर पे रिलेटिवली मीडियम टर्म इंस्ट्रूमेंट्स और बॉन्ड होते हैं लॉन्ग टर्म इंस्ट्रूमेंट्स, दोनों ही डेट इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। लीजिंग क्या होता है? लीजिंग एक ऐसा कॉन्ट्रैक्चुअल अग्रीमेंट है जिसमें दो पार्टी है, एक लेजर और एक लेजी, और लेजर ने परमिशन दी है लेजी को किसी एसेट को यूज करने के लिए। तो यहाँ पे ये लिखा है it's a contractual arrangement, lessor has given the lessee, uh, the right to use the asset and pay periodic lease rentals. अब यहाँ पे लीज जो है ये दो तरह के होते हैं, एक होते हैं operating lease which is essentially a renting contract, and एक होता है फाइनेंशियल लीज जो कि होता है एक तरह से, अ, एक प्रॉपर लोन लेके खरीदने जैसा, इसको ऑफ बैलेंस शीट फाइनेंसिंग कहते हैं अब टेक्निकल भाषा में। अब इससे ज्यादा आपको ऑब्वियसली सीखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये अगेन एस एफ एम का टॉपिक है, ठीक है। So right now it is lesser relevant. बस याद रखना लीज दो तरह की होती है, एक होता है ऑपरेटिंग और एक होता है फाइनेंस। फाइनेंस लीज को ही कैपिटल लीज भी कहते हैं। वेंचर कैपिटल वगैरह सब पढ़ा हुआ है, सो मैं I am skipping all of that. अब इधर short term sources of finance है। आप शॉर्ट टर्म में अपने वर्किंग कैपिटल नीड्स को पूरा करने के लिए कहां-कहां से पैसे प्राप्त कर सकते हैं, उनके लिए ट्रेड क्रेडिट को ज-, लेट से पैसा दो, उससे हो सकता है। एक्सपेंसेस को आउटस्टैंडिंग रख दो, वहां से पैसे आ सकते हैं। कमर्शियल पेपर इशू कर सकते हैं, we have already known what is commercial paper. एक साल से कम के लिए अनसिक्योर्ड इंस्ट्रूमेंट्स, और क्या और क्या और क्या, credit worthy company, promissory note, वो सारे कीवर्ड्स हैं कमर्शियल पेपर के लिए। इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट भी होता है, दूसरी कंपनी से लोन ले लो अपने ही ग्रुप में।
डिबेंचर्स को इशू कर सकते हो जो कि शॉर्ट टर्म नेचर के हो सकते हैं, या फिर बैंक से भी लोन ले सकते हो। ये हो गए आपके लिए शॉर्ट टर्म लोन्स। वहीं पे अगर हम बात करें अब other sources of finance services, तो उसमें हायर परचेज भी एक गजब का सिस्टम है। हायर परचेज एक ऐसा सिस्टम होता है जहां पे पूरे पैसे आपने नहीं चुकाए किसी चीज के लिए, फिर भी आप उस चीज को यूज करना शुरू कर सकते हैं। बेसिकली ईएमआई पे जो कॉन्सेप्ट है वो पूरा हायर परचेज का कॉन्सेप्ट है। Buyer pays in instalment while gaining immediate possession of the goods. Forfeiting एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है जहां पे जो एक्सपोर्टर है उसको पैसे की दरकार है, तो वो क्या करेगा, जब एक्सपोर्ट करेगा तो उसको उसके बदले में एक प्रोमिसरी नोट मिलेगा। इस प्रोमिसरी नोट को जब डिस्काउंटिंग करवा लेता है वो बैंक से, तो उसी प्रोसेस को हम कहते हैं forfeiting. Exporter surrenders future receivables for immediate cash at discount, इसे हम कहते हैं फॉरफीटिंग। बिल डिस्काउंटिंग भी इसी के जैसा कॉन्सेप्ट है, बट इसमें एक्सपोर्ट इंपोर्ट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। आपको अगर कोई भी एक बिल्स रिसीवेबल मिला तो उस बिल्स रिसीवेबल को आप बैंक में जाकर के पेश करके डिस्काउंट कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है इमीडिएट कैश आपको मिल जाएगा against discounting of genuine trade bills. इससे आपका वर्किंग कैपिटल और लिक्विडिटी पोजीशन एनहांस होगा। फैक्टरिंग अगेन एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे आप अपने रिसीवेबल्स के जो कलेक्शन है उसका प्रॉपर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो किसी एक एजेंसी को सौंप सकते हैं, वो एजेंसी आपके लिए फैक्टरिंग सर्विसेज का काम देती है। यहाँ पे दो तरह के फैक्टरिंग पॉसिबल हैं, एक है फुल सर्विस फैक्टरिंग जिसमें जो रिस्क होगा क्रेडिट रिस्क वो भी कौन अज्यूम करेगा, फैक्टर करेगा, और दूसरा होता है विथ रिकोर्स फैक्टरिंग जिसमें कल को अगर कोई बैड डेट हो गया तो वो बैड डेट पास ऑन हो जाएगा आप तक। Basically factor will not take responsibility of any bad debt. Factoring bill discounting में और फैक्टरिंग और फॉरफीटिंग में इन दोनों का डिस्टिंक्शन अलग से प्रिपेयर करना चाहिए, एग्जामिनेशन के लिए एक्सट्रीमली रेलेवेंट है। Tabular distinction is already included. Securitisation एक इंटरेस्टिंग सा कॉन्सेप्ट है, अगेन फाइनल लेवल पे ज्यादा रेलेवेंट है, लेकिन फिर भी समझ लो यहाँ क्या होता है। इसको प्रॉपर समझाना पड़ेगा, जगह देखता हूं, ठीक है, समझो क्या होता है। एक स्पेशल पर्पस एंटिटी होगा, यानी इस काम के लिए ही इसको बनाया गया है, एसपीई। ये जाकर के एक बैंक को अप्रोच करेगा, बैंक को बोलेगा कि आपने जितने भी होम लोन्स दिए हैं यानी मॉर्टगेजेस दिए हैं उन सबको पूल कीजिए। पूल करने का मतलब क्या हो गया, सबको इकट्ठा कर दीजिए। पूल कितने की है बताइए, मान लो 100 करोड़ की है, तो ये स्पेशल पर्पस एंटिटी ये पूरे पूल को खरीद लेगी बैंक से। बैंक को इसके बदले पैसे मिल गए। बैंक ने जितने भी होम लोन पे कलेक्शन राइट्स हैं वो दे दिए स्पेशल पर्पस एंटिटी को। स्पेशल पर्पस एंटिटी को ये कलेक्शन राइट मिला, बीच में ये बैंक इसे सर्विस करता रहेगा, यानी ईएमआई का पैसा बैंक के पास आएगा, बैंक आगे स्पेशल पर्पस एंटिटी को ये पैसा पहुंचा देगा।
अब जाहिर सी बात है ये 100 करोड़ रुपए ये एसपीई कहां से लाएगा? तो एसपीई छोटे-छोटे मॉर्टगेज बैक्ड सिक्योरिटीज इशू कर देगा। Now these are essentially debt instruments. In debt instruments में पैसे लगाएंगे आपके और मेरे जैसे लोग। हम इंटरेस्टेड हैं इसमें पैसा लगाने के लिए। हमने पैसे जमा किए इस डेट इंस्ट्रूमेंट को खरीदने के लिए, हम जैसे और भी कई लोगों ने इन्वेस्ट किया, 100 करोड़ रुपए इसके पास हो गया और उसी 100 करोड़ से इस मॉर्टगेज को खरीदा गया। अब इस पूल ऑफ मॉर्टगेज में याद रखिए वक्त वक्त पे ईएमआईज आती रहेंगी। इस ईएमआई के कैश फ्लो को इन्हीं एमबीएस ओनर्स के बीच में बांटा जाएगा इंटरेस्ट के नाम पे और प्रिंसिपल रीपेमेंट्स के नाम पे। इस पूरे प्रोसेस में थोड़ा बहुत फी ये जो स्पेशल पर्पस एंटिटी है वो बनाएगा, और बाद बाकी इस पूरे प्रोसेस में कुछ अंडरलाइंग एसेट्स को सिक्योरिटाइज कर दिया गया है। आप नोटिस करिए, जहां लोन्स थे, बड़े-बड़े लोन्स थे, किसी को 2 करोड़ का लोन, किसी को 1 करोड़ का लोन, उनका पूल बनाया गया, 100 करोड़ का पूल बना। उस 100 करोड़ के पूल को अल्टीमेटली सिक्योरिटीज में कन्वर्ट कर दिया गया। इन सिक्योरिटीज में इन्वेस्टर्स ने अपना पैसा लगाया और उस पैसे के बदले उनको इंटरेस्ट और प्रिंसिपल रिपेमेंट भी मिल रहा है। इस पूरे प्रोसेस में एक पूल ऑफ अंडरलाइंग एसेट को सिक्योरिटीज में कन्वर्ट किया गया और इसीलिए इसको हम कहते हैं सिक्योरिटाइजेशन। डिटेल में यहां लिखा हुआ है, transforming illiquid long term assets such as loans and receivable held by financial institution into marketable securities is known as securitization. Asset pool की यहां चर्चा है, डेट सिक्योरिटाइजेशन की चर्चा है, डेट की बात है, ये सारी चीजें यहां पे मेंशन है। जीडीआर ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है, एडीआर ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है, एफसीसी भी ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है, ईसी भी डिस्कस्ड है। स्टार्टअप आ गया जी। स्टार्टअप, स्टार्टअप को लेकर के बहुत सारी चीजें आ सकती है वैसे तो। आमतौर पे any company which is, uh, yet to be fully established, any company which is still working on a new idea, any company which does not have an, does not have a well established market for its product, वो सारे स्टार्टअप में आएंगे। स्टार्टअप के टोटल 6 स्टेजेस होते हैं, याद रखना। अगर आंसर बनाओगे तो ये बहुत अच्छा काम आएगा आपके। सबसे पहला स्टेप होता है एक आइडिया जनरेट होना। प्रोडक्ट प्रोडक्ट कुछ नहीं बना, सिर्फ आइडिया जनरेट हुआ है। फिर आता है प्री सीड स्टेज, प्रोडक्ट बनाने के लिए फ्रेंड्स और फैमिली से पैसे लिए जाते हैं। फिर आता है वैलिडेशन। वैलिडेशन में आपके प्रोडक्ट को आप शोकेस करते हैं अलग-अलग कॉम्पिटिशन्स में, अलग-अलग जगहों पे, जहां पे आपको थोड़ा बहुत पैसा वहां पे भी मिलता है प्राइस वाइज बोल करके। फिर आता है seed stage. Seed stage is first area जहां पे आप अपने प्रोडक्ट को कमर्शियली लॉन्च करने का सोच रहे हैं। यहाँ पे आपको पैसे इंक्यूबेटर्स प्रोवाइड करते हैं और ये आपके बिजनेस को और बेटर स्ट्रक्चर देने में भी मदद करते हैं। फिर आता है अर्ली ट्रांजैक्शन स्टेज, जहां पे आप प्रोडक्शन शुरू कर रहे हैं। प्रोडक्शन शुरू करते वक्त वेंचर कैपिटल आपकी मदद करते हैं। और स्केलिंग स्टेज आता है जहां पे आप बड़ी फैक्ट्री लगा करके ये काम करना चाह रहे हैं, तो वहां वेंचर कैपिटल और प्राइवेट इक्विटी आप में इन्वेस्ट करते हैं। आइए इसका एग्जांपल ओला की फैक्ट्री पे लेता हूं मैं।
ओला को सबसे पहले आइडिया आया कि चलो हम इलेक्ट्रिकल स्कूटर बनाते हैं, आइडिया जनरेशन। प्री स्टेज में उन्होंने पैसे फ्रेंड और फैमिली से लिए होंगे। वैलिडेशन में अपने ओला की इलेक्ट्रिक बाइक को उन्होंने अलग-अलग कंपटीशन में भेजा होगा, थोड़े बहुत प्राइजेस मिले होंगे। सीड स्टेज में इन्होंने इंक्यूबेटर्स की मदद से ओला के लिए पैसे जनरेट किए और अपनी फैक्ट्री का प्रोटोटाइप बनाया, बेसिकली अपने प्रोटोटाइप पे अच्छा काम किया। फिर फैक्ट्री अच्छे से एस्टैब्लिश करने के लिए वेंचर कैपिटल से लिया और फैक्ट्री को स्केल करने के लिए, एक बड़ी फैक्ट्री बनाने के लिए प्राइवेट इक्विटी से पैसा लिया। इतने के बाद में भी ऑब्वियसली ओला एक बड़े प्लेटफॉर्म पे आकर के आईपीओ भी लाना चाहेगा। आईपीओ पे, आईपीओ में इन सारे लोगों को एग्जिट मिलेगा और रिटेल पार्टिसिपेंट एंट्री करेंगे। फाइनेंसिंग दो तरीके से होता है, सेल्फ फंडिंग भी करते हैं कुछ, कुछ लोग, जिसे हम बूट स्ट्रैपिंग कहते हैं, जीरोधा एक अच्छा एग्जांपल है। और अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड से भी पैसे आते हैं, यानी आप प्राइवेट इक्विटी या फिर वेंचर कैपिटल की मदद से भी खुद को फंड कर सकते हैं। सो वो वाली फंडिंग करने से आप एआईएफ से फंडेड हैं और खुद से ही अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो आप बूट स्ट्रैप्ड हैं। जीरोधा एक अच्छा एग्जाम्पल है। फंडिंग की अलग-अलग कैटेगरीज आप कहां-कहां से फंड कर सकते हैं, आरसी मार्क कर रहा हूं इसको मैं, हाईलाइटेड है, आप आराम से देख सकते हैं। गवर्नमेंट के भी कुछ स्टार्टअप के लिए इनिशिएटिव्स हैं, क्वेश्चन आ सकता है इस पे। दोनों इन्वेस्टमेंट, दोनों स्कीम्स का ध्यान रखना, नाम याद रखना, SIDBI fund of fund scheme और दूसरा हो गया startup India seed fund scheme. Crowd funding क्या होता है? इंटरेस्टिंग सा कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे आप अपने प्रोडक्ट को दिखाते हो लोगों को, और लोगों को वो प्रोडक्ट में अगर दिलचस्पी होती है तो वो डोनेशन के थ्रू आपको पैसे देते हैं, इतने पैसे देते हैं कि आप एक कोलैबोरेटिव फंडिंग अप्रोच से अपने प्रोडक्ट को मार्केट में ला पाओ। ठीक है, अब इसका अच्छा एग्जांपल हो सकता है, फॉर एग्जांपल आप मान लो कैंसर का कोई ड्रग आपने इंडिजिनसली बनाया है, यानी आप कोई बड़ी कंपनी वंपनी नहीं बना रहे हो, आपने सोशली कैंसर का एक ड्रग बनाने का सोचा और आपने बना भी डाला, मान लो अच्छा बनाया है, कुछ आयुर्वेदिक आपने काम किया है। अब जाहिर सी बात है आयुर्वेदिक करोगे और आप किसी कंपनी वंपनी के पास में जाओगे, बोलोगे कि यार हमें इसका मेडिसिन बनवाना है, कंपनी कोई भी आपके आगे नहीं आएगी, आपको इस आयुर्वेदिक में ही आगे बढ़ना है तो कैसे होगा? अप्रूवल चाहिए, बहुत सारा पैसा चाहिए और बड़े स्केल पे मैन्युफैक्चरिंग चाहिए, कैसे होगा? तो आप अपने प्रोजेक्ट को लेकर के जाओ और कोलैबोरेटिव फंडिंग अप्रोच से अपने पैसे का क्राउड फंडिंग करवाओ। इससे क्या होता है, लोग आपके प्रोजेक्ट के लिए पैसे फंड करते हैं। कई बार ये डोनेशन फॉर्म में होता है, कई बार ये अदरवाइज भी होता है जहाँ पे इन्वेस्टर्स भी आप में इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन ये प्राइमरीली एक बढ़िया मार्केटिंग कैंपेन से होता है। लोगों ने पैसे दिए, उस पैसे को लेकर के आप जाकर के अपने प्रोडक्ट को और बेटर डेवलप करके अप्रूवल्स लेकर के मार्केट में आते हो। इसे हम कहते हैं क्राउड फंडिंग। यहाँ पे दो तीन चीजें हैं जो बहुत बड़े एडवांटेज है। नंबर वन, आपकी मार्केटिंग टेक्निक बहुत अच्छी होती है और मार्केटिंग टेक्निक इतनी सॉलिड होती है कि जिस दिन प्रोडक्ट उतरेगा उस दिन आपका प्रोडक्ट बिक जाएगा। पतंजलि अच्छा एग्जाम्पल है इसका। इसके अलावा प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट होता है। प्रूफ ऑफ बिजनेस का जो कॉन्सेप्ट होता है वो बेसिकली होता है कि आपका प्रोडक्ट बाजार में चलेगा कि नहीं चलेगा। अगर आपको क्राउड फंडिंग से पैसा मिल गया ना तो इन्वेस्टर्स को भी कॉन्फिडेंस आ जाता है कि जब ये पब्लिक से पैसा निकाल लिया ना तो ये फिर प्रोडक्ट चलेगा ही चलेगा।
इसके अलावा लेसर रिस्की है, ब्रेनस्टॉर्मिंग भी हो जाती है क्योंकि लोगों के फीडबैक मिल जाते हैं आपको कि आपकी कंपनी में क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है। सो ट्रॉलर्स की मदद से ही अपने प्रोडक्ट को और बेटर बना सकते हैं। टाइम कंज्यूमिंग है ये काम, एडमिनिस्ट्रेटिव है, आइडिया थेफ्ट होने का चांस है। क्राउड फंडिंग की कुछ लिमिटेशंस भी हैं। क्राउड फंडिंग डोनेशन फॉर्म और रिवॉर्ड फॉर्म दोनों पे काम करता है। इक्विटी क्राउड फंडिंग भी होती है जहां पे इन्वेस्टर्स आप में आकर के इन्वेस्ट करते हैं। Peer to peer crowd funding भी होती है जहां पे आपको अनसिक्योर्ड लोन मिल जाता है फ्रॉम लेंडर्स टू बोरोवर्स। तो इस तरह के चार तरह के क्राउड फंडिंग ऑप्शंस आपके पास है। कॉस्ट ऑफ कैपिटल ज्यादातर चीजें प्रैक्टिकली हमने बहुत अच्छे से पढ़ी है, वी कैन जस्ट मूव। हाँ, थोड़े बहुत डिस्टिंक्शन आपको पता होने चाहिए, हालांकि ये प्रैक्टिकली हमने देखे हुए हैं। Historical versus future cost, specific versus component. अब स्पेसिफिक में क्या होता है, के ई वर्सेस के ओ, डिफरेंस क्या है? के ओ एग्रीगेट कॉस्ट है, के ई कंपोनेंट कॉस्ट है। Explicit cost, implicit cost, K D is explicit, K E is implicit. Average and marginal, average मतलब वैक वर्सेस मार्जिनल कॉस्ट। कई पेजेस को स्किप करने के लिए भी मैंने कह दिया है जहां पे मुझे लगता है कि थ्योरी लेसर रेलिवेंट है, स्किप करने को बोला है। कैपिटल बजटिंग, अगेन यार मतलब just for the sake of creating theory here, obviously चीजों को मैंने यहाँ पे कवर किया हुआ है। एक क्वेश्चन यहाँ पे बन सकता है, what is the purpose of capital budgeting? Capital budgeting का मेन पर्पस तो यही होता है कि हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स और प्रोजेक्ट को इवैल्यूएट करना चाहते हैं। उनके पीछे के जो मकसद होते हैं वो आमतौर पे या तो एक्सपेंशन होता है, या रिप्लेसमेंट होता है, या डाइवर्सिफिकेशन होता है, या फिर कई बार बार लीज के भी डिसीजन यहाँ पे लिए जाते हैं। And obviously research and development से रिलेटेड भी होते हैं यहाँ पे डिसीजन। ये एक छोटा सा कॉन्सेप्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं, रिलेवेंट कॉस्ट एनालिसिस के नाम पे एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, पढ़ सकते हैं। कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है, चीजें आपको पता होती है, बस आपको ये याद नहीं आता लिखना क्या है, उसलिए एक बार देखा हुआ फायदा करता है। मेथड्स प्रैक्टिकली हमने इतना अच्छा पढ़ा है कि थियोरेटिकली आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। हाँ, इसमें से याद रखना कौन से नॉन डिस्काउंटेड मेथड्स हैं। नॉन डिस्काउंटेड मेथड्स वो होते हैं जहां पे प्रेजेंट वैल्यू नहीं की जाती, और जहां पे की जाती है वो होते हैं डिस्काउंटेड मेथड्स। तो बस इनके नाम याद रखना। अगेन प्रैक्टिकली हमें पता ही है, थियोरेटिकली अगर आप याद करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। वर्किंग कैपिटल का topic, introduction to working capital management, बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, कुछ खास नहीं है यहाँ पे भी। ये सारा जिन एरियाज को मैंने स्किप किया है आपके सामने वो सब आरसी है। रीडिंग कैटेगरी आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। बोगस पॉइंट्स हैं, एक प्रॉपर क्वेश्चन यहाँ पे आने के चांसेस कम है। ये क्वेश्चन आ सकता है permanent versus temporary working capital. Well, permanent capital वो होता है जो कैपिटल का वो हिस्सा होता है जो कि काइंड ऑफ कोर होता है, ये बिजनेस में होगा ही होगा, जैसे कि आपका स्टॉक, आपका कैश और आपका रिक्वायरमेंट, डेली रिक्वायरमेंट जो आपका पैसा फंसा हुआ रहता है, ये आपका डे टू डे रिक्वायरमेंट है, इसके लिए आपको फिक्स कैपिटल की रिक्वायरमेंट है। आमतौर पे लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग से इसको फंड किया जाता है। वहीं पे कई ऐसे वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट होते हैं जो सीजनल नेचर के होते हैं। अचानक से सीजन आता है, आपको अपना स्टॉक बढ़ाना है, तो उस समय आपको शॉर्ट टर्म फंडिंग का सहारा लेना पड़ता है और वो होता है टेम्परेरी वर्किंग कैपिटल। आमतौर पे छोटे-मोटे जो लोन्स लिए जाते हैं फॉर वर्किंग कैपिटल, वो टेम्परेरी वर्किंग कैपिटल को फंड करने के लिए होते हैं, और लॉन्ग टर्म वर्किंग कैपिटल जो होता है वो होता है परमानेंट वर्किंग कैपिटल। इसके लिए तो आप इक्विटी और डेट ही इशू करते हो। वर्किंग कैपिटल साइकिल हम थियोरेटिकली और, अ, प्रैक्टिकली दोनों जानते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। रिसीवेबल्स को मेंटेन करते वक्त कौन से कौन से खर्चे हमारे सामने आते हैं? वेल, हमारे सामने आता है कैपिटल कॉस्ट यानी कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट यानी कि, अ, हिसाब रखने का खर्चा, कलेक्शन कॉस्ट यानी कि कलेक्शन करने का, वसूली करने का खर्चा, एंड डिफॉल्टिंग कॉस्ट भी होगा मेरे ख्याल से एक, डिफॉल्टिंग कॉस्ट यानी कि बैड डेट का खर्चा। तो ये सारे मेजर खर्चे हैं रिसीवेबल्स को मैनेज करते वक्त। ये सारी रीडिंग कैटेगरी है। कस्टमर की क्रेडिट पॉलिसी को कैसे इवैल्यूएट करें, ऑप्टिमम क्रेडिट पॉलिसी कैसे पहचानें, किन किन फैक्टर्स पे ये डिपेंड करता है, सब रीडिंग कैटेगरी है, पढ़ सकते हैं आप। पेबल्स, पेबल्स मैनेजमेंट में भी रीडिंग कैटेगरी मैंने मार्क किया पूरे को, आप आराम से पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट आता है इन्वेंट्री मैनेजमेंट। इन्वेंट्री मैनेजमेंट में ये सारे कई सारे छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं, इन सारे पॉइंट्स को हमने कवर किया हुआ है हमारे कॉस्ट के थ्योरी मैराथन में, सो आपको इसको यहाँ पे देखने की जरूरत नहीं भी है। Motives for holding cash, motive for holding cash वैसे तो हम लोग तीन ही पढ़ते थे, यहाँ चौथा भी पॉइंट इन्होंने इंक्लूड किया हुआ है, पर तीन पॉइंट तो बहुत सिंपल है। आप कैश होल्ड करते हो क्योंकि आपको कोई ट्रांजैक्शन करना है, वॉलेट में पैसा क्यों रखता है, कोई खर्चा करना है, या फिर प्रिकॉशनरी मोटिव रखे रहते हैं, कल को कुछ जरूरत पड़ गया तो। एंड तीसरा होता है स्पेकुलेटिव, कल को कहीं कोई, अ, अपॉर्चुनिटी आ गई तो पैसे कमाने के लिए पैसे तो चाहिए ना, तो उसके लिए ये तीन बड़े ऑब्जेक्टिव हैं। एक और है कॉम्पेंसेटिव मोटिव जो कि अपने मोटिव्स ऑफ कैश में एडेड है, इधर में तीन लिखने से भी आपका काम हो जाएगा। बॉमल मॉडल, बॉमल मॉडल आने पे यार आपको अजम्पशन और लिमिटेशन तो ढंग से लिखना पड़ेगा। बॉमल मॉडल वही मॉडल है जिसमें under root two A O by C वाले ही कॉन्सेप्ट लग रहा था। आप इसे अलग-अलग नोटेशन से जरूर मेंशन कर सकते हैं, पर बॉमल मॉडल एसेंशियली वही था, ईओक्यू वाला कॉन्सेप्ट था। इसके अजम्पशन में यह है कि आप अपने जो कैश फ्लो नीड्स हैं उसको आप अच्छे से फॉरकास्ट कर पाते हो, ये इसका अजम्पशन है। नंबर टू, पेमेंट यूनिफॉर्मली होगा, होल्ड करेंगे कॉन्स्टेंटली आप कैश, तो उसके लिए जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है वो भी कांस्टेंट है, यानी ये जो सी है इसको कांस्टेंट माना गया है, ओ को भी कांस्टेंट माना गया है, ए को भी कांस्टेंट माना गया है, तो ये सारी चीजें इसके अजम्पशंस हैं। क्लियर? शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज को जब चाहे खरीदा बेचा जा सकता है, ये अजम्पशन लिया गया है। इसके लिमिटेशन में यही है कि यार कैश फ्लो को हम ढंग से प्रेडिक्ट नहीं कर पाते और अनसर्टेनिटी होती है प्रेडिक्टिंग को लेकर के। वो एग्जाम में फॉर्मूला जरूर इसका मेंशन कर देना, आपने जैसे भी ये पढ़ा हुआ है उसी तरह से ये फॉर्मूला याद रखिएगा। जैसे under root of two A O अगर है बाई सी, तो इसमें बस डिफाइन करना अच्छे से।
स्टॉकेस्टिक मिलर और मॉडल, इसके ऊपर मैंने मिसलेनियस लेक्चर में बात की थी। इसमें बताया था कि एक प्रैक्टिकल आ सकता है। प्रैक्टिकल तो आ गया तो डेंजरस ही होगा, बट थ्योरी अगर आई तो बहुत सिंपल सी थ्योरी है। ये मॉडल क्या बोलता है मैं आपको बताता हूं। ये मॉडल ये बोलता है कि आपके जो कैश फ्लोज हैं वो रैंडम है, यानी वो ऊपर नीचे कभी भी कुछ भी हो सकते हैं, आपके ऊपर उसका कोई कंट्रोल नहीं है, which is a good thing. Baumol model में ये अजम्पशन नहीं था। बॉमल मॉडल में अजम्पशन था कि कैश फ्लोज आर प्रेडिक्टेबल, यहां इन्होंने बोला प्रेडिक्टेबल नहीं है। नंबर टू, इनका ये मानना है कि कैश फ्लो एक रेंज में होने चाहिए और ये उसके बीच में ना मूव करते ही रहेंगे कैश फ्लोज। तो जब भी ये कैश फ्लो नीचे वाले लेवल पे पहुंच जाए तो उस समय आपको अपने सिक्योरिटीज को बेच करके और पैसे अपने बिजनेस में इंट्रोड्यूस करना चाहिए, और जब आपका लेवल बढ़ जाए तो आपको उसको बेसिकली वापस सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट कर देना चाहिए और अपने कैश बैलेंस को और नीचे ले आना चाहिए। एक रेंज में ये वर्क करना चाहिए। इसी मॉडल को हम लोग कहते हैं स्टॉकेस्टिक मॉडल। आमतौर पे stochastics are related to the stock market as well. Stock market में भी ऐसे स्टॉकेस्टिक मॉडल्स होते हैं और उसी से रिलेटेड मॉडल ये भी है। कॉम्प्लेक्स होता है ये, इतना इजी नहीं है। यहाँ पे कैश फ्लोज अनप्रिडिक्टेबल है इन्होंने माना, लेकिन कैश फ्लोज अप्रोक्सीमेटली नॉर्मल होता है। अब नॉर्मल कैसे समझाऊं मैं यार आपको? नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन बेसिकली एक ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन होता है जहां पे मीन के ऊपर जितने भी डेटा है उसका 50% प्रोबेबिलिटी होता है और मीन के नीचे भी 50% प्रोबेबिलिटी होता है। सिंपल एग्जांपल दूं तो अगर विराट की एवरेज है मान लो 50, तो विराट के 50 के ऊपर के स्कोर मारने की भी प्रोबेबिलिटी 50% अगर हो और 50 के नीचे भी स्कोर करने की प्रोबेबिलिटी अगर 50% ही हो, तो हम कह सकते हैं कि विराट का जो रन मेकिंग डेटा है वो डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। ठीक है, और भी कई सारे नियम है, सिमेट्रिकल है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, बहुत सारी चीजें हैं। वो होता है नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का एक अजम्पशन। तो वो ले लेने से डेटा सेट में काफी सारी चीजें आप अज्यूम कर लेते हैं, बट ठीक है, इधर अज्यूम किया हुआ है। दूसरा, बाइंग और सेलिंग को लेकर के जो सिक्योरिटीज का ट्रांजैक्शन कॉस्ट है उसको भी कांस्टेंट माना गया है, यहाँ पे भी बॉमल में भी माना गया था। फॉर्मूले अलग-अलग ढंग से हमने पढ़े हुए हैं, मिसलेनियस लेक्चर में मैंने कवर किया, आप वहां से भी देख सकते हो, यहां से भी देख सकते हो। लिमिटेशन में यही है दोस्तों, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन अज्यूम करना, इंटरेस्ट कैश बैलेंस पे इंटरेस्ट कंसिडर ही नहीं करना। भाई हमारे पास जो पैसा रहेगा, इन्होंने माना हम करंट अकाउंट में रखेंगे, ये बात सही है, करंट अकाउंट में इंटरेस्ट नहीं मिलता, but what if we get. इसके अलावा हाईली वॉलेटाइल कैश के लिए ये मॉडल सूटेबल नहीं है, ये इसकी लिमिटेशन है। सोर्सेज ऑफ वर्किंग कैपिटल में overdraft, cash credit, loan, bill purchase, discounting, ये सारे मॉडल्स आते हैं, ये सारी चीजें आती हैं। इन हर चीज के बीच में आपको पता होना चाहिए फर्क क्या है। जैसे ओवरड्राफ्ट क्या होता है, आपका अकाउंट में पैसा है पचास हजार, आपने साठ हजार का चेक काट दिया तो ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी लेने पे आपका चेक बाउंस नहीं होगा। लेकिन कैश क्रेडिट एक अलग फैसिलिटी है, यहां पे बैंक आपको पचास हजार तक का सीसी दिया है, इसका मतलब यहां तक आप एक बेसिकली बैंक से विड्रॉल कर सकते हो और ये एक लोन है। ओडी और लोन थोड़ा सा अलग फैसिलिटी है, काम दोनों का सेम है, पर्पस सेम है।
लोन लेना, बिल डिस्काउंटिंग करना, ये भी आपके लिए फाइनेंसिंग टेक्निक्स हैं। लेटर ऑफ क्रेडिट भी एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। आप एक्सपोर्टर हो, आपने बिल शिप किया, आपको एलसी मिल गया, एलसी को आप बैंक को दिखा करके इसको डिस्काउंट करके पैसे आज ही पा सकते हो। So letter of credit is basically a post shipment finance, ऐसा समझो। वर्किंग कैपिटल के लिए भी लोन लिया जा सकता है, ये भी बैंक आपको देता है। कमर्शियल पेपर ऑलरेडी पड़ा हुआ है, फैक्टरिंग भी पड़ा हुआ है। कैश फ्लोज को फॉरकास्ट करने के लिए दो टेक्निक है, एक है रिसीट एंड डिस्ट्रीब्यूशन मेथड, एक है एडजस्टेड नेट इनकम मेथड। दोनों के अलग-अलग एरिया ऑफ वर्क है। आपको शॉर्ट टर्म में अपने फॉरकास्ट करना है तो उस समय आप फॉलो करेंगे रिसीट एंड डिसबर्समेंट मेथड। यहाँ पे कैश फ्लोज को बजटेड इनकम और एक्सपेंस के साथ में कोरिलेट किया जाता है। रिलायबिलिटी तब तक ही है जब तक आपके कैश फ्लो फॉरकास्ट ज्यादा अनसर्टेन नहीं हो जाए। लॉन्ग टर्म डिस्ट्रीब्यूशन में आप ऑब्जेक्टिव बनाते हैं, आपकी नीड्स और अपने फंड जनरेशन को देखते हुए अपना ऑब्जेक्टिव बनाते हैं। एंड अगेन इसमें भी कैश ऑपरेशन वगैरह को हम डेली ट्रैक नहीं करते, हम लॉन्ग टर्म में देखते हैं पर्सपेक्टिव, शॉर्ट टर्म में ट्रैकिंग यहाँ नहीं करते इस मेथड में। दहेजिया का कमेटी, टंडन कमेटी तो प्रैक्टिकली भी पढ़ते हैं, और कोर कमेटी, इन दोनों को कोर या चोर क्या बोलते हैं जो भी, उन दो-, तीनों कमेटी को आपको ढंग से देखना चाहिए, पढ़ना चाहिए। इन सब पे क्वेश्चन आ सकता है। इनमें ऑब्वियसली सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टंडन कमेटी है, क्वेश्चन आ सकता है। और मेथड्स भी हमने देखे हुए हैं, फर्स्ट मेथड, सेकंड मेथड और थर्ड मेथड। अच्छा, ये तीनों मेथड जो हैं, ये तीनों जो कमेटीज हैं, ये काम करती है आपके लिए एमपीबीएफ पता करने के लिए। What is MPBF? MPBF is maximum permissible bank finance. इसका मतलब आरबीआई की तरफ से ये कमिटीज ने डिसाइड किया था कि, आ, बैंक वर्किंग कैपिटल के तौर पे ज्यादा से ज्यादा कितना लोन दे सकती है। ये अलग-अलग कमेटी के अलग-अलग रिकमेंडेशंस थे, जरूर पढ़िएगा, एग्जाम के लिए रेलिवेंट है। कमर्शियल पेपर ऑलरेडी कवर्ड है। Finally export finance. Export finance होता है एक्सपोर्ट से रिलेटेड फाइनेंस। ये प्री शिपमेंट और पोस्ट शिपमेंट दोनों हो सकता है, यानी शिपमेंट करने से पहले अगर आपको फाइनेंस ऑब्टेन हो रहा है तो उसे हम कहते हैं प्री शिपमेंट, और शिपमेंट करने के बाद अगर आपको फाइनेंस ऑब्टेन हो रहा है तो उसे हम कहते हैं पोस्ट शिपमेंट। यहाँ पे चीजें कवर्ड है। Financing decisions of a firm, इसमें कैपिटल स्ट्रक्चर और कैपिटल स्टैकिंग का एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है। कैपिटल स्ट्रक्चर तो हमें खैर पता है क्या होता है। कैपिटल स्टैकिंग होता है बेसिकली आपके कैपिटल की ऐसे स्टैकिंग करना जहां पे most risk to lesser risk के एक स्पेक्ट्रम आपने बनाया। सबसे ज्यादा रिस्की कॉमन इक्विटी होते हैं, हमें पता ही है। फिर आती है प्रेफर्ड इक्विटी यानी कि प्रेफरेंस शेयर्स। फिर आता है मेजनीन डेट। मेजनीन डेट आता है आपका, ये अलग-अलग नाम है, स्पेक्ट्रम ठीक से नहीं बना है। मेजनीन डेट होता है बेसिकली आपका सबऑर्डिनेट डेट, ये हाईएस्ट रिस्क होता है इसमें, हाईएस्ट रिस्क। अच्छा मैं समझ गया, ठीक है ठीक है। डेट की दुनिया में हाईएस्ट रिस्क यहां होता है, तो स्पेक्ट्रम एकदम सही है। सबसे ज्यादा रिस्की होता है इक्विटी, फिर रिस्की होता है प्रेफरेंस, फिर होता है सबऑर्डिनेट डेट, और लास्ट में होता है सीनियर डेट। सीनियर डेट में रिस्क सबसे कम होता है, ये आमतौर पे सिक्योर्ड होते हैं।
इसी को हम कहते हैं कैपिटल स्टैकिंग, यानी कि एक प्रॉपर स्टैकिंग की जाती है in terms of risk return profile. Covenants क्या होते हैं? जब भी डेट इशू होता है तो डेट इशू करते वक्त एक प्रॉपर अग्रीमेंट साइन होता है। उस अग्रीमेंट में जितने भी नियम लिखे गए हैं, टर्म्स एंड कंडीशंस लिखे गए हैं, उन्हीं को हम कहते हैं covenants. This is a promise that is done in the formal debt agreement. ये फाइनेंशियल नॉन फाइनेंशियल भी होता है, यानी पैसे से रिलेटेड भी हो सकता है और कंडक्ट से रिलेटेड भी हो सकता है। तो ये फाइनेंशियल एंड नॉन फाइनेंशियल हो गया। पॉजिटिव और नेगेटिव भी हो सकता है। पॉजिटिव कोवेनेंट होता है जहां पे कंपनी को इंस्ट्रक्शन दिया हुआ रहता है कि ये करना, और जब कंपनी को इंस्ट्रक्शन दिया हुआ रहता है ये ना करना, तो उसे हम कहते हैं नेगेटिव कोवेनेंट। ठीक है ना। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं समझाता हूं आपको, आप घर से निकल रहे हो, मम्मी ने बोला ध्यान रखना, तो ये हो गया पॉजिटिव कोवेनेंट। ठीक है। और अगर मम्मी ने बोला आइसक्रीम मत खाना, नेगेटिव कोवेनेंट। नेगेटिव ज्यादा रेस्ट्रिक्टिव होता है किसी भी डेट इंस्ट्रूमेंट में, तो ये याद रखना नेगेटिव कोवेनेंट होते हैं रेस्ट्रिक्टिव। क्रॉस डिफॉल्ट बहुत ही अच्छा एक प्रोविजन है जो कि अपने कोवेनेंट्स में मेंशन रहता है। ये बेसिकली ये कहता है कि अगर मान लो एक कंपनी है एबीसी लिमिटेड, इसने अपने एक डेट इशू पे डिफॉल्ट कर दिया, लेकिन दूसरे डेट इशू पे टाइमली पेमेंट कर रहा है, तो आपके ये डिफॉल्ट की वजह से इसको भी डिफॉल्ट मान लिया जाएगा, तो पैसे इसको भी फटाफट देने पड़ेंगे इस कंपनी को। क्रॉस डिफॉल्ट एक डेंजरस प्रोविजन है, ये एक मरी हुई कंपनी को और तेजी से मार सकता है, लेकिन ऑब्वियसली इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्ट करता है। ऐसा कभी नहीं होगा कि क्रॉस डिफॉल्ट होते हुए एक सेट ऑफ इन्वेस्टर बोल रहा है नहीं मेरे को तो पैसा मिल रहा है, और दूसरा बोल रहा है नहीं मेरे को तो नहीं मिल रहा। डिफॉल्ट होगा तो सारा डिफॉल्ट हो जाएगा एक साथ। Finally capital structure theories extremely important. Net income approach, NOI approach और ट्रेडिशनल अप्रोच पे वैसे तो हमने प्रैक्टिकल किया हुआ है, लेकिन ये अप्रोचेस कहते क्या है ये समझ लो। बहुत सिंपल अप्रोचेस है, डायग्राम से समझ में आ जाएगा। अपनी नेट इनकम अप्रोच हमें ये सिखाती है कि केडी इज कांस्टेंट, आप कितना भी डेट उठा लो केडी इज कांस्टेंट। ठीक है, ये मानती है कि केई भी कांस्टेंट होता है, यानी केई यानी इक्विटी शेयर होल्डर्स को भी इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि कंपनी में डेट इशू हो रहा है, लेकिन because you will be using more and more debt into your business and because KD is of lesser cost, आपका केओ कंसिस्टेंटली गिरते ही जाएगा। यानी ये मॉडल आपको ये बताता है कि आप अपने बिजनेस में जितना ज्यादा डेट यूज करेंगे आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल उतना डिमिनिश होता जाएगा एंड कंपनी की वैल्यू उतनी ज्यादा बढ़ती जाएगी। ये मॉडल इनफैक्ट एक्सट्रीम उस लेवल तक भी जाता है जब कहता है कि भाई पूरा डेट यूज कर लो ना बिजनेस में, जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। इस मॉडल की अपनी खामियां क्या है? वो ये है कि ये इक्विटी शेयर होल्डर्स को डेट के अगेंस्ट इररिलेवेंट मानता है।
ये बोलता है उनको कोई फर्क ही नहीं पड़ता, जबकि सच्चाई है उनको फर्क पड़ता है। इस चीज को कैप्चर किया नेट ऑपरेटिंग इनकम अप्रोच ने। इसने ये जरूर माना कि केडी जो होता है वो कांस्टेंट होता है। इसने ये लेकिन माना कि केई लगातार बढ़ते रहेगा। आप अपने बिजनेस में जितना डेट लेते जाओगे आपका केई का वैल्यू बढ़ता जाएगा, यानी कि equity investors will be feeling a little insecure as you keep on building more and more debt. इससे क्या होगा? इससे होगा केई बढ़ता जाएगा, केडी कांस्टेंट है, but as you are using more and more debt, equity का बढ़ना और डेट का फायदा मिलना, ये दोनों एक दूसरे को ऑफसेट करेगा, and because of that your KO will remain constant always. यानी ये मॉडल मानता है कि आपका जो केओ वह कांस्टेंट रहेगा, यानी ये मॉडल इररिलेवेंस थ्योरी पे अपनी बात पेश करता है। ये कहता है कि आप कैपिटल स्ट्रक्चर को कैसे भी डिजाइन करो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। फिर आता है ट्रेडिशनल अप्रोच। ये यू शेप कर्व बनाता है। ये कहता है जो आप डेट यूज कर रहे हो वो डेट एक लेवल तक आपके केओ को कम करेगा, एक पॉइंट पे अपने केओ को मिनिमाइज कर देगा, और उसके बाद अगर आपने ज्यादा डेट लिया तो वो आपके केओ को एक्सपैंड करेगा। एकदम लॉजिकल बात है। इसे हम कहते हैं ट्रेडिशनल अप्रोच, और ये एक ऑप्टिमम डेट लेवल का आपको अंदाजा देता है। एमएम का प्रोपोजिशन 1, 2, ये सारी चीजें हमने प्रैक्टिकल में बहुत अच्छे से पढ़ी हुई हैं, तो वहीं से आपका काम वैसे हो जाएगा। फिर भी अगर आप इसको एक बार गो थ्रू करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। रीडिंग कैटेगरी मैंने मार्क किया है। एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है जिसे हम कहते हैं trade off theory. Trade off theory basically ये कहती है, ये ट्रेडिशनल अप्रोच जैसा ही है, ये मानता है कि जैसे जैसे आप ज्यादा डेट लोगे वैसे वैसे आपका केओ कम होता जाएगा, ये मानता है। पर again up to a certain level उतना ही डेट अपने बिजनेस में इंट्रोड्यूस करो जितना आपका फाइनेंशियल डिस्ट्रेस कॉस्ट से ज्यादा आपका सेविंग हो। अगर डेट की वजह से जो आपका इंटरेस्ट टैक्स शील्ड वगैरह आपको मिल रहा है उसका फायदा फाइनेंशियल डिस्ट्रेस से कम हो जाए तो आप समझ लेना आप ज्यादा डेट ले लिए हो। फाइनेंशियल डिस्ट्रेस होता है basically cost related to legal fees, cost related to bankruptcy, cost related to loss of reputation, cost related to insolvency proceedings, all of that. So basically आप जब डेट लेते हो जरूर उसका फायदा होता है, आपका केओ गिरते रहता है, पर जैसे जैसे डेट का अमाउंट बढ़ेगा वैसे वैसे बैंक्रप्सी के हालात क्लोजर आ रहे हैं, और अगर वो होगा तो बहुत प्रॉब्लम्स हो जाएंगी, उसे हम फाइनेंशियल डिस्ट्रेस कॉस्ट कहते हैं। सो हमें बेसिकली इनका एक ट्रेड ऑफ करना है, इसलिए इसका नाम है trade off theory. Pecking order theory को ढंग से यहां एक्सप्लेन नहीं किया गया है। ये थ्योरी का बेसिकली मतलब ये है, कंक्लूजन ये है कि अगर आपको पैसे की जरूरत है आप सबसे पहले इंटरनली फाइनेंस करें। इंटरनली फाइनेंस करने का मतलब ये हो गया कि पैसे कमाओ और उसे रिटेन कर लो।
Retained earnings. ऐसा करने से सबसे बड़ा फायदा यह है कि एज अ मैनेजमेंट आपको कोई इंफॉर्मेशन किसी को देने की जरूरत नहीं है। आपने अपने शेयर होल्डर्स को बस जाके बोल दिया एजीएम में, देखो साहब हम डिविडेंड नहीं देंगे इस बार क्योंकि हमारे प्लान्स हैं कुछ। शेयर होल्डर ने भी बोला कोई बात नहीं, no information is passed. But अगर इसी के जगह आप बोलते हो नहीं हमको डेट इशू करना पड़ रहा है, पैसे कम पड़ रहे हैं, डेट इशू करना पड़ रहा है, तो डेट जो भी बैंक वैंक देगी उसको कुछ तो डिस्क्लोजर देना ही पड़ेगा आपको। तो you will pass more information here. एक मैनेजमेंट टेक्निकली इंफॉर्मेशन पास करने से बचता है, वो चाहता है वही सब कुछ जाने और लोग उसके बिजनेस के बारे में ना जाने। तो डेट सेकंड प्रायोरिटी है, और उससे भी नीचे प्रायोरिटी है इक्विटी इशू। इक्विटी इशू में बहुत ही ज्यादा डिस्क्लोजर्स आते हैं, और जाहिर सी बात है ये थ्योरी ये कहती है कि equity issue should be your last priority. Your first priority should be internal financing, your second priority should be debt, and third priority should be equity. Operating, financial और कंबाइंड लेवरेज हमें सब मालूम है इनके बारे में, आप इनको नहीं पढ़ोगे तो चलेगा। मैंने हर थ्योरी कवर करी है जो बुक में है, जाहिर सी बात है इस वजह से अपनी थ्योरी लेक्चर ज्यादा बड़ा दिखता है। And finally dividend related theories हैं, इन चीजों को मैंने यहाँ पे अगेन नहीं कवर किया क्योंकि प्रैक्टिकली हमने बहुत अच्छे से कवर किया हुआ है। ग्राहम एंड डॉड मॉडल आने पे आप प्रैक्टिकल फॉर्मूला वॉर्मूला लिख करके अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो, वॉल्टर मॉडल, गॉर्डन मॉडल अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो। बट प्लीज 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 इसके लिए आईसीएमआई मैट जरूर पढ़िएगा क्योंकि इनके अजम्पशंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगर इन थ्योरी पे शॉर्ट नोट आता है जरूर आप प्रैक्टिकल लिखिए, फॉर्मूला बताइए, सब ठीक है, पर इनके अजम्पशन जरूर लिखना, तो उतना आपको जरूर पढ़ना है। और एमएम अप्रोच जो है आईसीएमआई मैट से, इसका भी अजम्पशन जरूर पढ़ लेना। सो बेसिकली इन दोनों थ्योरीज का एक है रेलेवेंस थ्योरीज, यानी कि ये थ्योरी है जो मानती है dividend can influence the current market price of the share. Irrelevant theory वो है जो मानती है नहीं कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इन दोनों का अजम्पशन जरूर पढ़ लेना। टोटल चार थ्योरीज है, अजम्पशन पढ़ लेना, बाद बाकी you know all the formulas, you know even illustrations to build, तो आप अपने एग्जामिनेशन पे अगर क्वेश्चन आए तो इलस्ट्रेशन के साथ इसको समझा सकते हैं। So yes, that was it. And with that being said, लगभग पौने दो घंटे में हमने अपनी पूरे FM की थ्योरी को यहाँ पे कंप्लीट किया। पूरे लेक्चर्स एज यूजुअल, जैसा मैंने कहा है डिस्क्रिप्शन में लेक्चर्स हैं, प्रॉपर हाईलाइटेड एंड एवरीथिंग। इस वीडियो को ही अगर आपने एक बार देखा तो आपकी काफी हद तक थ्योरी मैनेज हो जाएगी। बट अगेन फिर से मैं आपके सामने रख देता हूं कि ये जो थ्योरी है FM की, सात से आठ नंबर के अगर क्वेश्चन आते हैं, largely it becomes very difficult to frame a good answer. Exam में ट्राई कीजिएगा कि आप ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिकल अटेम्प्ट करें। थ्योरी अगर आपको नहीं आती रही तो मन से तो भरना भी मत, कोई मतलब नहीं है, नंबर भी नहीं मिलेगा। टाइम बच गया लास्ट में तो ठीक है, लिख दिया एक दो नंबर मिलने के लिए, बट अदरवाइज थ्योरी में स्कोर करना इज एक्सट्रीमली डिफिकल्ट। बात बाकी एमसीक्यू वगैरह के लिए जितनी थ्योरी की जरूरत है वो तो यहाँ पे सारी फुलफिल हो ही गई। बस जो डिस्क्रिप्टिव आंसर है उसको लिखने के लिए बेसिक कीवर्ड्स आपके पास है। बट अभी भी मैं कह सकता हूं एक फुल फ्लेजेड अगर आपको आंसर पुट अप करना है, आप प्रैक्टिकल पसंद ही नहीं करते हो, तो मेरे ख्याल से थ्योरी आपको अच्छे से रटना होगा, तब जाकर के शायद आप अच्छा आंसर डेवलप कर पाओगे। But that is not recommended from my end.
बट फिलहाल इतना ही था इस पर्टिकुलर रिवीजन सेशन में। आई होप रिवीजन या बोल सकते हो थ्योरी सेशन में, एंड आई होप आपको ये थ्योरी सेशन बड़ा पसंद आया। आ, अच्छा लगा होगा अगर हमारा ये वीडियो तो लोगों के साथ शेयर भी कर सकते हो, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो, लाइक वगैरह आपने किया ही होगा, नहीं किया तो कर देना। चलो I will see in the next one, bye bye, take care, enjoy yourselves please.